हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे 3rd semester में कंप्यूटर सब्जेक्ट की, जिसमें हम पहला टॉपिक पढ़ेंगे ICT, information and communication technology, यानी कि सूचना एवं संचार तकनीकी। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि सूचना किसे कहते हैं। सूचना का तात्पर्य उस बहुउपयोगी जानकारी से है जो प्रत्येक व्यक्ति, विषय व स्थान विशेष के लिए सदैव प्रस्तुत रहती है। ठीक है, और संप्रेषण किसे कहते हैं? तो संप्रेषण से आशय मानवीय तथ्यों तथा विचारों के पारस्परिक विनिमय से है, ना कि टेलीफोन, तार, टेलीविज़न, रेडियो आदि तकनीकी साधनों से। ठीक है, तो सूचना ऐसी चीज़ को कहते हैं जो सभी के लिए हमेशा उपस्थित रहती है और सभी के लिए ज़रूरी रहती है। ठीक है, कोई भी अगर आपको सूचना दी जा रही है इसका मतलब है कि वो चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और संप्रेषण किसे कहते हैं? संप्रेषण का मतलब होता है कि दो लोगों की बातचीत जिसमें दोनों अपने विचार रख रहे हैं, ठीक है, और एक के विचार दूसरे को समझ में आ रहे हैं, तो ये चीज़ कहलाती है संप्रेषण। ठीक है, तो संप्रेषण से आशय क्या है? तो मानवीय तथ्यों तथा विचारों का पारस्परिक विनिमय, ठीक है, आपस में जो बातचीत कर रहे हैं, ना कि टेलीफोन, तार, टेलीविज़न, ये सारी चीज़ें क्या है? ये प्रौद्योगिकी के साधन है, ये तकनीकी के साधन है। ठीक है, तो सूचना के बारे में देख लिया हमने, संप्रेषण देख लिया, अब दोनों को मिलाकर देख लेते हैं। प्रोफेसर एस के दुबे ने क्या कहा है? नाम याद कर लेना, हो सकता है ये सीधा सीधा पूछ लिया जाए कि ये कथन किसका है। तो प्रोफेसर एस के दुबे ने कहा है कि सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का आशय संचार साधनों की व्यवस्था के कुशलतम संचालन से है, जो सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रेषित करने में सहायता करती है। देखिए, सूचना इसमें लगी मतलब सूचना कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, कोई जानकारी है बहुत इंपॉर्टेंट। संप्रेषण का मतलब होता है बातचीत, और तकनीकी का मतलब होता है जब तकनीकी के माध्यम से आप बातों को एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाएं, वही चीज़ क्या कहलाती है? सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी कहलाती है। तो यही प्रोफेसर एस के दुबे ने कहा है कि सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का आशय क्या होता है कि संचार साधनों की व्यवस्था का कुशलतम संचालन। ठीक है, क्या है कि संचार साधन जो होते हैं उसकी व्यवस्था का कुशलतम संचालन है जो सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रेषित करने में सहायता करती है। ठीक है, जो क्या करती है, सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाने में सहायता करती है। ठीक है, तो यही है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी। आईसीटी ने वर्तमान में सूचना के आदान प्रदान करने में एक क्रांतिकारी भूमिका का निर्वहन किया है। इसके द्वारा संपूर्ण सूचनाएँ जो विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित होती हैं उन्हें एक स्थान पर बैठे-बैठे प्राप्त किया जा सकता है। इससे क्या-क्या होता है, तो श्रम भी बचता है, समय भी बचता है और कागजी कार्य में भी बचत करता है। ठीक है, तो सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं? इससे श्रम बच जाता है। पहले क्या होता था, पोस्ट ऑफिस आप भेजते थे, 3-4 दिन में पहुँचता था, पहुँचता था वो भी नहीं पहुँचता था। ठीक है, तो श्रम भी बच जाता था, समय भी बहुत जाता था। अब क्या है कि समय भी बच जाता है कि व्हाट्सएप के माध्यम से सीधे-सीधे आप क्या कर रहे हैं, मैसेज भेज दे रहे हैं। ठीक है, कागजी कार्य भी बच जाता है। तो यही कहलाता है सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी। अब इसमें आप व्हाट्सएप के माध्यम से जो मैसेज करते हैं, ठीक है, वीडियो कॉलिंग करते हैं और टेलीग्राम के माध्यम से जो मैसेज करते हैं, फेसबुक के माध्यम से करते हैं, तो ये सारा किसमें आएगा, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी में आएगा। क्योंकि तकनीकी के माध्यम से आप क्या कर रहे हैं, सूचना एवं संप्रेषण कर रहे हैं। ठीक है, दो लोग बातचीत कर रहे हैं, सूचनाएँ भेज रहे हैं, तो ये क्या है, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी है, यानी कि आईसीटी है।
अब सूचना क्या है? सूचना को इन्फॉर्मेशन हम कहते हैं। प्राचीन काल में सूचना एक सामान्य शब्द था जिसका हिंदी अर्थ था बताना, जानकारी, सूचना, समाचार, ज्ञान आदि शब्दों से लगाया जाता था। ठीक है, तो सूचना को हम ये सारे शब्द भी बोल देते हैं, ये पर्यायवाची हैं एक तरीके से। तो सूचना किसी विशेष क्रम में व्यवस्थित किए गए डेटा का प्रस्तुतिकरण है। ठीक है, इसमें हम क्या करते हैं, किसी विशेष क्रम में किसी भी चीज़ को व्यवस्थित करते हैं, तो वही ये डेटा जो होता है उसका प्रस्तुतिकरण करना सूचना कहलाता है। डेटा किसी तथ्य, संख्या, नाम, चिन्ह आदि को कहते हैं जिसके माध्यम से सूचनाओं का निर्माण होता है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, कई बार इंपॉर्टेंट मैसेज होते हैं उसे डिकोड कर देते हैं, सॉरी कोड में उसे कन्वर्ट कर देते हैं, फिर उसे डिकोड किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। सूचना के गुण इंपॉर्टेंट हैं, ये पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, इसलिए इन्हें पढ़ लेना। ठीक है, तो सूचना के गुण क्या होते हैं कि सूचना कैसी होनी चाहिए, शुद्धता उसमें होनी चाहिए, एक्यूरेसी होनी चाहिए। अगर आपको कोई सूचना मिल रही है तो आप यही चाहेंगे कि वो सूचना शुद्ध हो एकदम, ठीक है, एक्यूरेट हो, उसमें कोई भी गड़बड़ ना हो। ऐसा ना हो कि आपने जो सूचना है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजी और कई लोगों के माध्यम से भेजी, तो क्या हुआ, चीज़ें कन्वर्ट हो हो के जो सूचना थी वो बहुत गलत पहुँच गई जिसके पास पहुँचानी थी आपको। ठीक है, तो उसमें क्या होनी चाहिए, एक्यूरेसी होनी चाहिए, शुद्धता होनी चाहिए। दूसरा है कि समय से पहुँच जाए। ठीक है, हो सकता है कि आपने चार दिन पहले कोई प्रोग्राम करना है आपको चार दिन बाद में, ठीक है, लेकिन आपकी जो सूचना आपको पहुँचानी थी अपने दोस्त तक वो छः दिन बाद पहुँच रही है, तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो जो सूचना है वो समय से पहुँच जाए। तीसरा कि अर्थपूर्ण हो, मीनिंगफुल हो। ठीक है, जो आप मैसेज लिख रहे हैं किसी के लिए तो वो मैसेज उसे समझ में आ जाए, ऐसा ना हो कि वो डिकोड ही ना कर पाए, समझ ही ना पाए कि ये मैसेज में भेजा क्या है। ठीक है, तो अर्थपूर्ण होना चाहिए, संक्षिप्तता होनी चाहिए। ठीक है, तो छोटे अक्षरों में मतलब कम शब्दों में आप अपनी बात कह दें, ऐसा ना हो कि आपने दस पंद्रह पेज का पूरा लेटर लिख रखा है, फिर आप समझा रहे हैं तब भी क्लियर नहीं हो रहा कि क्या चीज़ बोलना चाह रहे हैं आप, तो संक्षिप्त होना चाहिए। ठीक है, फिर है कि उपलब्धता, आराम से आप पहुँचा सके सूचना को। ठीक है, फिर है पर्याप्तता, एडुकेसी होनी चाहिए। तो ये सारी सूचना के गुण हैं, इन्हें याद कर लेना। ठीक है, एक नंबर में पूछा जा सकता है, सूचना के बारे में बताइए, सूचना क्या होती है, सूचना के गुण बताइए। अब हम संप्रेषण के बारे में जान लेते हैं, कम्युनिकेशन के बारे में। सेकंड सेमेस्टर में पूरी हमने बुक पढ़ रखी थी संप्रेषण की। ठीक है, जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में कुछ सार्थक चिन्हों, संकेतों या प्रतीकों के माध्यम से विचारों या भावनाओं का आदान प्रदान करते हैं तो उसे संचार कहते हैं। कंप्यूटर सिस्टम में सूचनाओं या जानकारी के आदान प्रदान को संचार कहते हैं। जब हम दो या दो से अधिक कंप्यूटर सिस्टम में डेटा, सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं तो उसे नेटवर्क कहते हैं, जो कि संचार का एक माध्यम है। ठीक है, तो संप्रेषण और संचार एक ही चीज़ है। अब होता क्या है ये, जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में कुछ बातें कर रहे होते हैं, ठीक है, संकेतों के माध्यम से, चिन्हों के माध्यम से, प्रतीकों के माध्यम से, ठीक है, अपनी भावनाओं को प्रकट करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, संचार कहलाता है, या हम उसे संप्रेषण कह सकते हैं। ठीक है, और ये कई माध्यम से किया जा सकता है। हो सकता है कंप्यूटर सिस्टम के माध्यम से हम कर रहे हों, ठीक है, या किसी अन्य माध्यम से कर रहे हो, तो वो भी क्या होगा, संचार का एक माध्यम होगा। अब हम जान लेते हैं कि प्रौद्योगिकी या तकनीकी क्या होती है, टेक्नोलॉजी किसे कहते हैं। वांछित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वैज्ञानिक विधियों से सुव्यवस्थित अंतर संबंधित भागों की प्रणाली को प्रौद्योगिकी या तकनीकी कहते हैं। वैज्ञानिक ज्ञान को व्यवहारात्मक रूप में प्रयोग करने को तकनीकी कहते हैं।
जब हम वैज्ञानिक ज्ञान को व्यवहार में लाने लगते हैं तो उसके प्रयोग को हम क्या कहते हैं, तकनीकी कहते हैं, ठीक है। तो प्रौद्योगिकी या तकनीकी क्या है, टेक्नोलॉजी क्या है? जब हम कोई उद्देश्य हमें पाना होता है और उसकी प्राप्ति के लिए जब हम वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करते हैं, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं, प्रौद्योगिकी या तकनीकी कहते हैं, ठीक है। सिंपल शब्दों में इस चीज़ को आप लिख सकते हैं। अब आईसीटी के लाभ क्या हैं, अनुप्रयोग क्या हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन बनेगा इसलिए इसे भी अच्छे से पढ़ लेना। अगर आईसीटी से क्वेश्चन आते हैं तो ये तो बनेगा बनेगा, ठीक है। तो आईसीटी के लाभ या अनुप्रयोग क्या है, तो पहला है कि संसाधनों की विविधता का हम प्रयोग कर पाते हैं, ठीक है। यह शिक्षण कौशल और सीखने की क्षमता बढ़ाने के लिए संसाधनों की बहुत मदद करता है। आईसीटी की सहायता से शिक्षा प्राप्त करना आसान हो गया है। अब यहाँ पर जो आईसीटी के लाभ बताए गए हैं या अनुप्रयोग बताए गए हैं, ये शिक्षा के क्षेत्र में बताए गए हैं कि शिक्षा से संबंधित हम चीज़ें पढ़ रहे हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में आईसीटी का क्या लाभ है। तो यही है कि संसाधन जो होते हैं उनकी विविधता का हम प्रयोग कर पाते हैं, ठीक है। कंप्यूटर के माध्यम से कई सारी चीज़ों का हम यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। इससे जो सीखना होता है वो आसान हो जाता है हमारे लिए। दूसरा कि छात्रों के व्यक्तिगत विकास के लिए उपयोगी है, ठीक है। घर बैठे आप बहुत सारी चीज़ें जान लेते हैं कंप्यूटर के माध्यम से, ठीक है। कुछ चीज़ें आपको नहीं पता होती, आपने क्या किया फ़ॉरेन में अपने दोस्त बना रखे हैं, उनसे जानकारी मिल जाती है। तो छात्रों के व्यक्तिगत विकास के लिए इंपॉर्टेंट है, शिक्षकों के लिए बहुत उपयोगी है ये, ठीक है। टीचर्स का भी तो ज्ञान बढ़ता है अगर बच्चे का बढ़ रहा है, क्योंकि वो भी इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं। फिर है कि विद्यार्थियों के लिए उपयोगी है, उसमें क्या होता है कि श्रम बच जाता है, उनकी समय की बचत हो जाती है, ठीक है। पहले विद्यालय जाना पड़ता था, कोचिंग जाना पड़ता था, काफ़ी रुपये खर्च किया जाता था, ठीक है। लेकिन आप क्या घर बैठे जानकारी ले सकते हैं, ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। फिर है कि शिक्षण तकनीकी का विकास हुआ है, ठीक है। इससे क्या हुआ, जो शिक्षण है वो प्रभावशाली बना है जब हम तकनीक का यूज़ करते हैं शिक्षण में। तो ये सारे आईसीटी के लाभ हैं, इन्हें याद कर लेना, ठीक है। जितनी भी हेडिंग है इन्हें अच्छे से याद कर लेना। बना तो आप लेंगे, अगर टाइम बचता है तो दो दो लाइनें छोड़ देना बीच में और उन्हें लिख देना, ठीक है। वैसे ज़रूरी नहीं है, इन पॉइंट्स को अच्छे से याद कर लेना। अब स्कोप देख लेते हैं, ठीक है। आईसीटी के अगर क्षेत्र लिखने को आ जाएँ कि आईसीटी का क्षेत्र क्या है, तो इसमें आप ये सारे पॉइंट्स लिखेंगे, ठीक है। इसमें पहला है कि शैक्षिक लक्ष्यों या उद्देश्यों का निर्धारण आईसीटी द्वारा हम कर सकते हैं, ठीक है। आईसीटी की मदद से हम क्या कर सकते हैं, जो शैक्षिक लक्ष्य हैं हमारे, जो उद्देश्य है, उनका निर्धारण किया जा सकता है। दूसरा है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए व्यूह रचनाओं और युक्तियों का चयन हम कर सकते हैं आईसीटी के द्वारा, ठीक है। जो हम स्ट्रेटजी बनाते हैं किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है, जो टैक्टिक्स अपनाते हैं, उसमें हम क्या करते हैं, आईसीटी का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। हमने क्या किया, प्रौद्योगिकी का यूज़ किया और हमने शिक्षण अधिगम के लिए जो हमें स्ट्रेटजी बनानी थी वो हमने बना ली। फिर तीसरा है कि श्रव्य द्रव्य सामग्री का हम चुनाव कर सकते हैं, ठीक है, कि हमें बच्चों को पढ़ाना है, हमें समझ में नहीं आ रहा हम कैसे पढ़ाएँ, तो आईसीटी की मदद से हम क्या कर सकते हैं, श्रव्य द्रव्य सामग्री का यूज़ कर सकते हैं, चुनाव कर सकते हैं, ठीक है, उत्पादन कर सकते हैं और उपयोग करना भी जान सकते हैं कि कैसे हम इसका उपयोग करेंगे, ठीक है। जैसे प्रोजेक्टर हो गया और कई सारी चीज़ें। फिर फोर्थ है कि प्रतिपुष्टि या प्रतिक्रिया में सहायक है। अब जैसे क्या कि आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ऑनलाइन जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो क्या प्रतिक्रिया है आपकी, ठीक है, तो वो आप मुझे कैसे पता चलेगा, जब आप कमेंट करते हैं, बताते हैं कि सर आप अच्छा पढ़ा रहे हैं या बुरा पढ़ा रहे हैं, तभी मुझे पता चलता है ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो यही है प्रतिपुष्टि का मतलब होता है फीडबैक, ठीक है, आपको फीडबैक मिल जाता है आईसीटी की मदद से, ठीक है। आप कोई भी चीज़ बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बच्चे काफ़ी दूर से आपकी बातें सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो उन्हें फीडबैक मिल जाता है टीचर्स को, ठीक है, कहाँ पे कमी है, कहाँ पर अच्छा है, ये सारी चीज़ें। फिर है शिक्षक प्रशिक्षण, जो टीचर होते हैं उन्हें भी ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है।
तो उन्हें भी इसी आईसीटी की मदद से क्या होता है, उन्हें ट्रेनिंग मिल जाती है। ठीक है, प्रौद्योगिकी के माध्यम से क्या होता है, उन्हें ट्रेनिंग मिल जाती है। तो ये सारे स्कोप हैं आईसीटी के, ठीक है, ये सारे क्षेत्र हैं किसके, आईसीटी के, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को भी अच्छे से याद कर लेना। फिर है कि आईसीटी का यूज़ क्या है एजुकेशन में और स्टडीज़ में, ठीक है। जब हम पढ़ाई वढ़ाई करते हैं, शिक्षा में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की क्या उपयोगिता है ये हमें बतानी है, ठीक है। तो पहला है कि सूचना संवहन, संवहन का मतलब होता है कि सही समय पर सही व्यक्ति तक सूचना पहुंचाना क्या कहलाता है, सूचना संवहन कहलाता है। दूसरा है शैक्षिक नीति निर्धारण, ठीक है, कि शैक्षिक नीति का जब आप निर्धारण करते हैं तो उसमें भी आईसीटी का यूज़ होता है। फिर तीसरा है कि परीक्षा का मूल्यांकन करने में, इसमें आप ओएमआर का यूज़ करते हैं, इंटरनेट द्वारा पेपर की घोषणा कर देते हैं, एडमिट कार्ड भेज देते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किसके माध्यम से पॉसिबल हैं, तो आईसीटी के माध्यम से पॉसिबल है। फिर है कि शैक्षिक प्रशासन, शैक्षिक प्रशासन में क्या होता है कि सभी सूचनाएँ जो होती हैं, आंकड़ों का हम निर्माण कर लेते हैं, ठीक है, फिर उसे कंप्यूटर, कंप्यूटर द्वारा प्रेषित भी कर लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, आईसीटी की मदद से होती हैं। फिर अभिलेखीकरण, जितने भी अभिलेख होते हैं, एक विद्यालय में कई सारे अभिलेख बनाए जाते हैं, रिजल्ट को लेकर, बच्चे की जो डेली डायरी होती है वो, नोटपैड, कंप्यूटर, मतलब कई सारी चीज़ें जो होती हैं वो भी हम आईसीटी की मदद से करते हैं कि कितने बच-, जो बच्चे थे कितने टाइम तक प्रेजेंट रहे विद्यालय में, ठीक है, कितने दिन आए वो विद्यालय में। तो कई सारी चीज़ें होती हैं, कई सारे अभिलेख होते हैं जिन्हें रिकॉर्ड किया जाता है, तो इनमें भी आईसीटी की मदद ली जाती है। फिर है कि दूरस्थ शिक्षा प्रणाली, ठीक है, ऑनलाइन एजुकेशन जो है, कॉन्फ्रेंसिंग जो है, ये भी आईसीटी की मदद से पॉसिबल हो सकी है कि दूर बैठे कहीं पर बैठा होता है बच्चा और टीचर कहीं पर है, अब वो पढ़ा रहे हैं और बच्चे पढ़ रहे हैं। तो ये सारे यूज़ हैं आईसीटी के किसमें, एजुकेशन है स्टडीज़ में, ठीक है। शिक्षा में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की ये उपयोगिता है, इन पॉइंट्स को अच्छे से पढ़ लेना। अब सेकंड चैप्टर था कि शिक्षकों के लिए आईसीटी का यूज़ क्या है। देखिए, शिक्षक अक्सर आईसीटी का उपयोग जो है वो नियमित कार्य जैसे कि रिकॉर्ड रखने, लेसन प्लान बनाने, सूचना की प्रस्तुति करने के लिए, इंटरनेट पर बुनियादी जानकारी की खोज के लिए करते हैं, ठीक है। तो टीचर्स आईसीटी का यूज़ कहाँ पे करते हैं, तो रिकॉर्ड करने के लिए, लेसन प्लान बनाने के लिए, सूचना की प्रस्तुति करने के लिए और इंटरनेट पर जो बुनियादी जानकारी होती है उसकी खोज के लिए इसका यूज़ करते हैं। और आज के समय में जो शिक्षक होते हैं वो ज्ञान, आज के समय में जो शिक्षक होते हैं वो ज्ञान की वृद्धि के लिए आईसीटी का उपयोग करते रहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया शिक्षकों के लिए आईसीटी। अब क्या-क्या उपयोगिता है वो देख लेते हैं। तो पहला है कि शिक्षण कार्य की कुश-, कार्य कुशलता जो होती है उसमें वृद्धि हो जाती है। जो टीचर पढ़ाते हैं तो उनकी जो कार्य कुशलता होती है उसमें वृद्धि होती है, वो काफ़ी अच्छे से पढ़ा लेते हैं, काफ़ी अच्छे से प्रभाव डाल लेते हैं, क्योंकि कई स्पेशल चीज़ें जो होती हैं वो उन्हें पता चल जाती हैं। गूगल के माध्यम से अगर कोई चीज़ सर्च करते हैं तो कई नई-नई जानकारियाँ भी उन्हें पता चल जाती हैं। तो उससे क्या होता है, जो प्रभाव होता है टीचर का वो काफ़ी अच्छा पड़ता है। दूसरा है कि शिक्षक की कार्य में सरलता हो जाती है, काफ़ी मदद मिल जाती है टीचर को, ठीक है। उनका खुद का भी रिवाइज़ हो जाता है, जब भी पढ़ाते हैं तो खुद भी पढ़ना पड़ता है ना, तो उनका भी रिवाइज़ हो जाता है, ठीक है। और नई-नई चीज़ें जब उन्हें पता चलती हैं तो उनके जो शिक्षक का जो कार्य होता है उसमें काफ़ी कुशलता हो जाती है। कई सारे काम हैं पहले उन्हें बनाना पड़ता था, ठीक है, पेपर वगैरह बनाते थे, अब क्या कि ऑनलाइन ही काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती हैं, बस बोलना पड़ता है, अपने आप टाइप कर देता है कंप्यूटर, तो काफ़ी सरलता हो जाती है। तो वही चीज़ बोली गई है।
फिर तीसरा है कि समय की बचत हो जाती है टीचरों की। पहले बहुत टाइम जाता था टीचर्स का, पहले विद्यालय में वो पढ़ाते थे और उसके बाद खुद नोट्स तैयार करते थे, लेकिन अब इतना टाइम नहीं जाता उनका। फिर कि दूरस्थ शिक्षा में सहायक है टीचर के लिए, घर बैठे कहीं भी पढ़ा सकते हैं, ठीक है। दूर दराज में बैठे जो लोग होते हैं वो देख सकते हैं वीडियो वगैरह, तो ये सारी चीज़ें। फिर है कि नवीन शोध कार्य में सहायक, जो नई रिसर्च वगैरह होती है उसमें काफ़ी हेल्प होती है टीचर्स की, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स होते हैं, ये सारे पॉइंट्स आप लिख सकते हैं कि टीचर्स क्या यूज़ करते हैं आईसीटी में, ठीक है। आईसीटी की मदद से वो क्या-क्या कर सकते हैं, ये सारे पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। फिर है कि शिक्षक के व्यावसायिक विकास में आईसीटी का क्या यूज़ है, जो व्यावसायिक विकास होता है ये कैसे होता है आईसीटी की मदद से। तो पहला है कि आईसीटी शिक्षण अधिगम को संचालित करने के लिए शिक्षकों को बल प्रदान करता है, उनमें विषय वस्तु संबंधी क्षमताओं का विकास, ठीक है, साथ साथ उपकरणों के संचालन का ज्ञान प्रदान करता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आईसीटी की मदद से जो टीचर्स होते हैं वो शिक्षण अधिगम की जो प्रोसेस है उसे तो चलाते ही रहते हैं, ठीक है, उससे टीचर्स को काफ़ी बल मिलता है। उसके साथ साथ जो उनकी विषय वस्तु है उसमें कैसे विकास किया जा सकता है और जो नए नए उपकरण होते हैं उनकी हेल्प कैसे ली जा सकती है, उससे ज्ञान कैसे प्रदान किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें टीचर्स को आ गई हैं, ठीक है। जैसे प्रोजेक्ट के माध्यम से टीचर पढ़ा रहे हैं आजकल। दूसरा कि आईसीटी शिक्षक के शिक्षण शैली में नवीनता अभी नवाचार लाता है, ठीक है। अब क्या कि जैसे जो पढ़ाने का स्टाइल है कि पहले के ज़माने में कुछ अलग हुआ करता था, जब गुरुकुल प्रणाली चल रही थी, फिर उसके बाद जो प्रणाली उसमें अलग था। आज के टाइम पे जो है पढ़ाने का स्टाइल बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो वही है कि जो आईसीटी होता है इसके माध्यम से जो टीचर होता है उसकी जो शिक्षण शैली होती है उसमें नवीनता आती है और नवाचार लाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट लिख सकते हैं आप। तीसरा है कि आईसीटी जो है वो शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग करना सिखाती है, उसका निर्माण करना सिखाती है, ठीक है। तो टीचर की हेल्प करती है शिक्षण अधिगम सामग्री है। जैसे क्या है कि साइंस का टीचर उसे क्लाइडोस्कोप के बारे में बताना है टीचर को, तो कैसे क्लाइडोस्कोप वो बना सकता है, ठीक है, कम खर्चे में बना सकता है, कई सारी चीज़ें होती हैं और कैसे प्रयोग करके बच्चों को समझाना है, ये सारी चीज़ें सीख सकता है। तो जो शिक्षण अधिगम सामग्री होती है जिसमें चार्ट है, पाई चार्ट है और कई सारी ग्लोब वगैरह, तो कैसे उनका निर्माण करना है, कैसे टीचर्स बच्चों को सिखाना है कि कैसे, तो ये सारी चीज़ें हेल्प मिल जाती है टीचर्स को। फिर है कि आईसीटी जो है वो शिक्षक को अनुदेशन, नियोजन, आकलन, मूल्यांकन, विद्यालय प्रबंधन तथा विद्यालय सामुदायिक संबंधों को बेहतर बनाने में सहायता करता है, ठीक है। तो ये भी आईसीटी की मदद से किया जा सकता है कि कैसे प्लानिंग करनी है, कैसे अनुदेशन करना है, कैसे आकलन करना है, मूल्यांकन करना है बच्चे का, ठीक है, स्कूल का मैनेजमेंट कैसे करना है। तो ये सारी चीज़ों को बेहतर बनाने में आईसीटी हेल्प करता है किसकी, टीचर्स की। तो ये सारे पॉइंट्स लिख सकते हैं। अगर व्यावसायिक विकास में आईसीटी का यूज़ पूछे टीचर की, तो ये सारे पॉइंट्स आ जाएंगे। फिर है कि शिक्षक के व्यावसायिक विकास के लिए आईसीटी के कौन-कौन से साधन हैं जो हेल्प करते हैं। तो देखिए इसमें सोशल मीडिया नेटवर्क आ जाता है, वेब कॉन्फ्रेंसिंग आ जाती है, ऑनलाइन वीडियोज़ आ जाते हैं, इनकी मदद मिल जाती है टीचर्स को। मॉक एग्ज़ाम वगैरह होते रहते हैं। मॉक इसकी फुल फॉर्म होती है मल्टीपल ऑप्शन चेकिंग टेस्ट, ठीक है, मॉक की।
तो मॉक एग्ज़ाम वगैरह होते रहते हैं, स्मार्ट बोर्ड आ गए हैं, उनके माध्यम से टीचर पढ़ा सकते हैं। प्रोजेक्टर के माध्यम से विकीपीडिया जो है उनसे काफ़ी जानकारी मिल जाती है, सर्च इंजन वगैरह जो हैं, ये सारे क्या हैं, तो शिक्षक के व्यवसाय के विकास में आईसीटी जो हेल्प करती है, आईसीटी के साधन, यही सारे हैं, ठीक है। तो सोशल मीडिया में फेसबुक है, व्हाट्सअप है, टेलीग्राम है, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। वेब कॉन्फ्रेंसिंग में काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं, ऑनलाइन वीडियो के माध्यम से काफ़ी जानकारी मिल जाती है, मॉक टेस्ट के माध्यम से, स्मार्ट बोर्ड के माध्यम से आप बता सकते हैं बच्चों को, प्रोजेक्ट के माध्यम से बता सकते हैं, विकीपीडिया से काफ़ी जानकारी मिलती है, सर्च इंजन से आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं। तो ये सारे साधन हैं आईसीटी के, ठीक है, जो शिक्षक की हेल्प करते हैं व्यावसायिक विकास में। हमारा तीसरा टॉपिक है विद्यालय प्रबंधन में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, ठीक है। अब आईसीटी का यूज़ विद्यालय प्रबंधन में क्या होता है, ठीक है, स्कूल के मैनेजमेंट में आईसीटी का क्या यूज़ है, इसके बारे में बात करनी है हमें। प्रौद्योगिकी या तकनीकी अंग्रेजी भाषा के टेक्नोलॉजी शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जिसका आशय है दैनिक जीवन में वैज्ञानिक ज्ञान को प्रयोग करने की विधियाँ। तो टेक्नोलॉजी के बारे में तो हमने जान ही लिया कि टेक्नोलॉजी किसे कहते हैं। जो टेक्नोलॉजी शब्द है वो ग्रीक भाषा के टेक्निकोस से बना है, ठीक है। किससे बना है? तो ग्रीक भाषा का शब्द होता है टेक्निकोस, इससे ये बना है। और इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है कला। शिक्षा के क्षेत्र में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की भूमिका अत्यंत प्रभावशाली दृष्टिकोण बनाती जा रही है। विद्यालय प्रबंध विकेंद्रीकरण एवं लोकतांत्रिकता पर आधारित होता है, ठीक है। जो विद्यालय प्रबंध होता है, स्कूल मैनेजमेंट होता है, वो विकेंद्रीकरण पर आधारित होता है। विकेंद्रीकरण का मतलब होता है कि किसी एक के ऊपर सारी ताकत नहीं होती। जैसे नहीं कि प्रिंसिपल या डायरेक्टर सब कुछ देख रहा है, उसने क्या किया, चीज़ें सौंप दी हैं सभी को, ठीक है। नीचे तक क्या किया, पावर सौंप दी कि तुम ये चीज़ देखो, तुम ये चीज़ देखो, तुम ये चीज़ देखो। तो सबके पास अपनी अपनी पावर है, उसे वो उस वाले विभाग को देखना है, ठीक है। किसी को किसी विभाग का हेड बना दिया, किसी को किसी विभाग का हेड बना दिया, तो वो हर सर चीज़ देखेगा। तो ये विकेंद्रीकरण कहलाता है कि सभी के पास शक्ति है। केंद्रीकरण क्या होता है, जब एक ही के पास शक्ति होती है सारी चीज़ें करने की, वो ऑर्डर देगा वही चीज़ होगी, ठीक है। तो जो विद्यालय प्रबंध होता है वो विकेंद्रीकरण एवं लोकतांत्रिकता पर आधारित होता है, ठीक है। तो इसमें ऊपर से टेक्नोलॉजी के बारे में बताया गया। अब ये बताना है कि आपको कि विद्यालय प्रबंधन में आईसीटी की भूमिका क्या है, ठीक है। तो उसकी उपयोगिता, उसकी आवश्यकता, उसके लाभ क्या हैं विद्यालय प्रबंधन में आईसीटी के, तो ये बताने हैं आपको। तो देखिए ये सारी चीज़ें हैं ना, जितने भी आ रहे हैं, चाहे वो शिक्षक के उससे हो, चाहे वो स्टूडेंट के पर्पज़ से हम देखें या हम विद्यालय प्रबंधन के में देखें, तो ज़्यादातर जो आईसीटी के लाभ हैं वो सभी में सेम ही होंगे, ठीक है। बस कुछ पॉइंट्स आपको अलग लिखने हैं, क्योंकि इसमें विद्यालय प्रबंधन को देखकर आपको बताने हैं, उसमें स्टूडेंट्स को देखकर आपको बताने थे और एक में टीचर्स को देखकर आपको बताने थे। तो इसमें क्या है कि पहला है कि संसाधनों के समन्वय में सहायक। अब देखिए संसाधन आपको पता है कि विद्यालय में कई सारे होते हैं। एक मानवीय संसाधन होते हैं जिसमें टीचर्स आ जाते हैं, प्रिंसिपल आ जाते हैं, स्टूडेंट आ जाते हैं। फिर भौतिक संसाधन हो जाते हैं, इसमें बिल्डिंग है, बिल्डिंग आ जाती है, चेयर वगैरह आ जाती हैं और जो फर्नीचर वगैरह है विद्यालय का और जो सारी चीज़ें, तो ये सीरी सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो संसाधनों के समन्वय में सहायक होता है आईसीटी, ठीक है। दूसरा होता है कि उत्तरदायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी की भावना का विकास होता है, ठीक है। आपने किसी को ये जिम्मेदारी सौंप दी तो उसके अंदर एकदम रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि नहीं यार ये तो हमें करना ही हमारा काम है, ठीक है। तो हर कर्म हर कर्मचारी का हम क्षेत्र इसमें निश्चित कर देते हैं, उत्तरदायित्व तय कर देते हैं कि तुम्हें ये चीज़ करना करना है, ठीक है। तो ये होता है आईसीटी।
ये सब आईसीटी की मदद से ही होता है कि हमने आईसीटी की मदद से एक दिन पहले क्या किया, सब कुछ बना दिया कि तुम्हें ये देखना है, तुम्हें ये क्लास देखनी है, ये सब। तो क्या होता है कि ये सारी चीज़ें फिर होती हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी की भावना आ जाती है। तीसरा है कि लक्ष्य प्राप्ति हेतु नियंत्रण की आवश्यकता, मनमानी निरंकुशता रोकने के लिए, ठीक है। तो लक्ष्य प्राप्ति, अगर आपको कोई भी लक्ष्य प्राप्त करना है तो लोगों को कंट्रोल करना भी ज़रूरी है, कई चीज़ें कंट्रोल करनी भी ज़रूरी हैं, ठीक है। अब वो कंट्रोल भी हम किसकी मदद से करते हैं, आईसीटी की मदद से करते हैं। मान लीजिए टीचर क्लास में पढ़ा नहीं रहा है, आराम से बैठा है, ठीक है, तो आपने क्या किया, सीसीटीवी कैमरे लगवा दिए, अब उस पर नज़र है तो आप देख रहे हैं कि टीचर पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा है, बच्चे शोर मचा रहे हैं कि नहीं मचा रहे। तो अगर आपको लक्ष्य प्राप्त करना है तो नियंत्रण की भी आवश्यकता होती है, वो भी आईसीटी की मदद से आप कर सकते हैं। फिर है कि विचारों की स्वतंत्रता, विचारों की स्वतंत्रता है कि अगर आपको कुछ चीज़ गलत लग रही है तो आप सोशल मीडिया पे भी बोल सकते हैं या उसे ईमेल भी कर सकते हैं, ठीक है, विद्यालय प्रबंधन को ये चीज़ आपके में गलत है, ये चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो विचारों की स्वतंत्रता आती है आईसीटी की मदद से। समानता आती है, ठीक है, सभी को आप समान दृष्टि से देखेंगे कि जितने भी बच्चे हों, ऐसा नहीं कोई अमीर है कोई गरीब है, ठीक है, तो समानता आती है। फिर कि जो शिक्षा की गुणवत्ता है, क्वालिटी है, उसमें बढ़ोतरी होती है, ठीक है, और अच्छे से टीचर पढ़ा सकते हैं, इंटरनेट की मदद से पढ़ा सकते हैं, ठीक है, ऑनलाइन क्लासेस की मदद से पढ़ा सकते हैं, तो क्वालिटी जो होती है वो भी अच्छी होती है। फिर है कि शिक्षा के बोझ को कम करके शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाना, ठीक है। अब क्या है कि ऑनलाइन भी क्लासेस चलने लग गई, तो क्या है कि पहले बैग भर भर के बच्चे जाते थे, लेकिन अब वैसा नहीं होता, तो शिक्षा का जो बोझ है वो भी कम हुआ है और शिक्षा की गुणवत्ता भी बढ़ गई है। फिर है कि पाठचर्या को शीघ्रता से संचालित करने में भी आईसीटी का योगदान होता है। इससे हम हर चीज़ फिक्स कर देते हैं कि किस दिन हमें क्या करना है, ठीक है, कितने टाइम तक हमें ये चीज़ कर लेनी है। तो ये भी क्या है कि पाठचर्या की जो शीघ्रता होती है, इसको भी हम अच्छे से संचालित कर लेते हैं, जल्दी संचालित कर लेते हैं, किसकी मदद से, आईसीटी की हेल्प से, ठीक है। तो ये आईसीटी का महत्व है, आवश्यकता है, ठीक है, उपयोगिता है किसमें, विद्यालय प्रबंधन में, स्कूल मैनेजमेंट में। अब क्वेश्चन आपसे ये बन सकता है कि आईसीटी ने विद्यार्थियों के जीवन को आसान बनाया है, कैसे आसान बनाया है, ठीक है। ये एक नंबर में क्वेश्चन बन सकता है, हो सकता है दो नंबर में भी बन जाए। तो देखिए क्या लिखेंगे आप इसमें कि वर्तमान समय में आईसीटी का बहुत महत्व है। आईसीटी ने आज के विद्यार्थी जीवन को पूरी तरीके से बदल दिया है। तकनीकी के माध्यम से जो शिक्षा संबंधी सामग्री छात्रों तक पहुंचती है, उसे शिक्षा में ऑनलाइन प्रवेश कराने वाली विधियों के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आप देख ही रहे हैं कि आज के टाइम में सब कुछ आईसीटी है, हम लोग कुछ भी इंटरनेट के बिना करते ही नहीं हैं, दिन भर मोबाइल में लगे रहते हैं, मोबाइल के माध्यम से आप पढ़ भी रहे हैं, क्लास ये जो देख रहे हैं, ठीक है, लैपटॉप के माध्यम से देख रहे होंगे, कंप्यूटर के माध्यम से देख रहे होंगे, ठीक है। तो इंटरनेट है, कंप्यूटर है, ये सब कुछ क्या है, ये सब आईसीटी है, ठीक है। नोट्स आपको प्रोवाइड हो रहे हैं टेलीग्राम पे, ठीक है, और नई नई चीज़ें आपको जानने को मिल रही हैं, तो ये सब आईसीटी की मदद से ही हो रहा है। तो यही कहा गया कि वर्तमान समय में आईसीटी का बहुत महत्व है। आईसीटी ने आज के जो विद्यार्थी जीवन है उसे पूरी तरीके से बदल दिया। कहाँ पे गुरुकुल व्यवस्था में हम खाली सुनते रहते थे, टीचर जो एक होता था वो गुरु बोलता रहता था, हम सुनते रहते थे। लेकिन आज के टाइम में ऐसा नहीं है, हम भी क्वेश्चन कर सकते हैं, हम भी पूछ सकते हैं, अगर नहीं पता चल रहा है एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें तकनीकी के माध्यम से जो शिक्षा संबंधी सामग्री जो छात्रों तक पहुँचती है, जैसे टेलीग्राम के माध्यम से आपके पास जो भी शिक्षा सामग्री पहुँच रही है, ठीक है, या यूट्यूब के माध्यम से जो भी पहुँच रही है, तो उसे हम क्या कहेंगे, तो शिक्षा में ऑनलाइन प्रवेश कराने वाली विधियों के नाम से हम उसे जानेंगे। आज के समय में प्रत्येक छात्र घर बैठे नवीन तकनीकी माध्यम द्वारा अपनी शैक्षिक समस्याओं को हल करना चाहता है। ठीक है, तो आज के समय में क्या है कि जो छात्र है, जो स्टूडेंट है, वो घर बैठकर ही अपनी सारी समस्याओं को दूर करना चाहता है। इस कार्य को कंप्यूटर व इंटरनेट ने आसान बना दिया है। ठीक है, तो अब जो भी समस्याएँ होती हैं तो या तो इंटरनेट की हेल्प लेता है या वो कंप्यूटर की हेल्प लेता है। तो इन्होंने आसान बना दिया इस चीज़ को। आज विद्यार्थी विभिन्न साधनों का प्रयोग कर रहा है जो निम्न है। ठीक है, अब जो स्टूडेंट है वो किन किन माध्यमों से अपनी समस्याओं को दूर कर रहे हैं। ठीक है, आईसीटी के साधन इसमें बताने, इसकी हेल्प कौन ले रहा है, स्टूडेंट ले रहे हैं। तो इसमें वेबसाइट्स आ जाती हैं, लिंक्डइन आ जाता है, ये जॉब से रिलेटेड होता है लिंक्डइन। फिर है ट्विटर, ट्विटर पे आप ट्वीट वगैरह कर सकते हैं। फिर फेसबुक पेजेस पे कई सारे पेज शिक्षा से संबंधित भी चल रहे होते हैं, तो उनसे जानकारी मिल जाती है। व्हाट्सएप पे नोट्स वगैरह आप शेयर कर सकते हैं, टेलीग्राम पे शेयर कर सकते हैं। ठीक है, कई ग्रुप जो होते हैं वो शिक्षा से संबंधित होते हैं, उनसे ऐड ऐड हो सकते हैं आप। टेस्ट बुक, ऐसे करके कई सारी और ऐप आ रही हैं जिनसे क्या है कि उसमें टेस्ट पेपर वगैरह होते हैं, काफ़ी हेल्प मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनकी आप हेल्प लग ले सकते हैं। ठीक है, शिक्षा के क्षेत्र में, और स्टूडेंट लेते हैं। ठीक है, आईसीटी की हेल्प लेते हैं और ये आईसीटी के सारे साधन हैं। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को याद कर लेना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is computer, computer क्या है? तो देखिए कंप्यूटर के बारे में तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये ऐसा क्वेश्चन है ना कभी भी बन सकता है, भले ही आपके सिलेबस में हो ना हो, क्योंकि कंप्यूटर सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं तो ये क्वेश्चन बन सकता है। तो देखिए कंप्यूटर होता क्या है, computer is a electronic machine that change data into information. ठीक है, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन होती है, वो क्या करती है, कोई भी डेटा हो उसे इन्फॉर्मेशन में बदल देती है। ठीक है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। कंप्यूटर शब्द की जो उत्पत्ति है वो लैटिन भाषा के शब्द कंप्यूटर से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। ठीक है, तो इसकी जो उत्पत्ति हुई वो लैटिन भाषा के शब्द से हुई है, और इसका अर्थ क्या होता है, तो गणना करना इसका अर्थ होता है, या हम कह सकते हैं गिनती करना। आज कंप्यूटर को एक नवीन प्रविधि माना गया है जिसके द्वारा अंकगणित तथा तर्कगणित क्रियाओं को संग्रह किया जाता है। ठीक है, तो आज हम क्या मानते हैं, कंप्यूटर को एक नवीन प्रविधि मानते हैं, इसके द्वारा हम क्या करते हैं, अंकगणित और तर्क संगत जो क्रियाएं होती हैं उनका संग्रह करते हैं। ठीक है, कंप्यूटर एक विधि है जो आंकड़ों का विश्लेषण करके उन्हें अर्थपूर्ण बनाता है। ठीक है, तो कंप्यूटर करता क्या है, जो भी आंकड़े हैं उन्हें विश्लेषण करता है और उन्हें अर्थपूर्ण बनाता है। ठीक है, तो वही मैंने ऊपर कहा था कि डेटा को क्या करता है, इन्फॉर्मेशन में चेंज कर देता है। अब कंप्यूटर का उपयोग आपको पता होना चाहिए कि किस किस चीज़ों में कंप्यूटर का उपयोग हो रहा है आज के टाइम में। तो देखिए शिक्षा प्रशासन के क्षेत्र में, ठीक है, शिक्षा प्रशासन के क्षेत्र में क्या होता है, विद्यालय वगैरह में तो अभिलेखों को रखने में कंप्यूटर का भी यूज़ करते हैं, वित्तीय व्यवस्था करने में यूज़ करते हैं, रिजल्ट बनाते हैं तब यूज़ करते हैं कंप्यूटर का। ठीक है, प्रेजेंट एब्सेंट से संबंधित जो चीज़ें होती हैं, रजिस्टर वगैरह जो बनाते हैं, उसमें आप कंप्यूटर का यूज़ करते हैं कि कितनी एब्सेंटी है किसी की, कितनी प्रेजेंटी है। ठीक है, फिर शिक्षण परिस्थितियों में कैसे कि किसी विद्यालय में आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं, ठीक है, जो व्यक्तिगत कार्यक्रम होते हैं उनकी प्लानिंग करते हैं, छात्रों के विकास के लिए कई प्रोग्राम चलाते हैं, तो उसमें भी आईसीटी की हेल्प लेते हैं, कंप्यूटर की हेल्प लेते हैं। फिर जो नए पाठ्यक्रम होते हैं उनके विकास के लिए भी आप कंप्यूटर की हेल्प लेते हैं।
तो आपको हेडिंग याद रखनी है सारी। शिक्षा प्रशासन के क्षेत्र में कंप्यूटर का यूज़ होता है, शिक्षण परिस्थितियों में हम कंप्यूटर का हेल्प लेते हैं, फिर अनुसंधान कार्यों में जो रिसर्च वगैरह होती है उनमें हम कंप्यूटर की हेल्प लेते हैं, दूरस्थ शिक्षा में भी हम कंप्यूटर की हेल्प लेते हैं कि हम पढ़ा रहे हैं तो कंप्यूटर की हेल्प ले रहे हैं, मोबाइल की हेल्प ले रहे हैं, ठीक है, आईसीटी की हेल्प ले रहे हैं। फिर है कि शैक्षिक परियोजना बनाने में, ठीक है, जो एजुकेशनल प्लानिंग होती है उसमें भी हम कंप्यूटर की हेल्प लेते हैं। फिर है कि शैक्षिक निर्देशन एवं परामर्श में, ठीक है, गाइडेंस करने में या काउंसलिंग वाउंसलिंग करने में किसी में, ठीक है, तो उसमें भी हम कंप्यूटर की हेल्प लेते हैं या आईसीटी की हेल्प लेते हैं, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं ना वो आईसीटी में भी आ जाएंगे, अगर कंप्यूटर आता है तो कंप्यूटर में भी आ जाएंगे। फिर है कि देश विदेश की जो विभिन्न पुस्तकें होती हैं उनके संबंध में पूरी जानकारी प्राप्त हो जाती है हमें इससे, ठीक है। तो ये सारी क्या है, तो कंप्यूटर की उपयोगिता है, कंप्यूटर कहाँ कहाँ हम यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या महत्व है कंप्यूटर का, या आईसीटी का क्या महत्व है, आईसीटी का यूज़ हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं, ये सारे पॉइंट्स आप उनमें लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए जो थ्योरेटिकल पार्ट है, पार्ट है बहुत आसान है, आप इसे बना बना कर भी लिख सकते हैं, ठीक है। कितना भी अगर आपको नहीं आता कोई क्वेश्चन, आप कुछ भी बनाकर लिख देना, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, इतना कोई नहीं पढ़ता, ठीक है, बस उससे संबंधित होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि कंप्यूटर के बारे में पूछे रहे आप प्रिंटर के बारे में लिख दें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरनेट क्या है, ठीक है। जो नेक्स्ट टॉपिक है उसमें है कि इंटरनेट क्या है, इंटरनेट के बारे में हमें पढ़ना है। तो देखिए इंटरनेट एक दूसरे से जुड़े कई कंप्यूटरों का जाल है जो राउटर व सर्वर के सर्वर के माध्यम से दुनिया के किसी भी कंप्यूटर को आपस में जोड़ता है। यह सूचनाओं के आदान प्रदान करने के लिए T S P I P protocol के माध्यम से दो कंप्यूटरों के बीच स्थापित संबंध को इंटरनेट कहते हैं। इंटरनेट विश्व का सबसे बड़ा नेटवर्क है, ठीक है। तो इंटरनेट है क्या, अगर सिंपल शब्दों में देखें तो इंटरनेट जो है वो एक दूसरे से जुड़े कई कंप्यूटरों का जाल है। इंटरनेट के माध्यम से कई सारे कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े होते हैं, ठीक है। जो क्या करते हैं, जो राउटर व सर्वर के माध्यम से दुनिया के किसी भी कंप्यूटर को आपस में जोड़ लेते हैं, ठीक है। किसकी हेल्प लेते हैं, तो राउटर और सर्वर की, और इसकी हेल्प से क्या करते हैं, दुनिया के किसी भी कंप्यूटर को आपस में जोड़ लेते हैं। या सूचनाओं के आदान प्रदान करने के लिए जो T S P I P protocol होता है, इसके माध्यम से दो कंप्यूटर के बीच में जो संबंध स्थापित होता है उसे हम क्या कहते हैं, इंटरनेट कहते हैं, ठीक है। तो कई सारी डेफिनेशन आप कोई भी याद कर सकते हैं। और इंटरनेट है क्या, तो विश्व का सबसे बड़ा नेटवर्क है कंप्यूटर, सॉरी इंटरनेट। अब क्या है कि इंटरनेट को दो प्रकार के प्रोग्रामों की आवश्यकता होती है। पहला होता है सर्वर, दूसरा होता है राउटर। राउटर को हिंदी में ग्राहक भी कहते हैं, ठीक है। तो कम इंटरनेट जो होता है उसे दो प्रोग्राम की ज़रूरत होती है चलने के लिए, ठीक है, कंप्यूटर को जोड़ने के लिए, तो वो होता है सर्वर और ग्राहक या राउटर, ठीक है। सर्वर वे प्रोग्राम होते हैं जो साधन प्रदान करते हैं तथा ग्राहक वे होते हैं जो इन साधनों का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो सर्वर क्या है, ऐसे प्रोग्राम जो साधन प्रदान करें तो वो सर्वर कहलाते हैं, और ग्राहक वे होते हैं जो इन साधनों का प्रयोग करते हैं, जैसे हम लोग जो कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। इंटरनेट पे कंप्यूटर विश्वव्यापी नेटवर्क के रूप में जुड़े होते हैं जो एक प्रोटोकॉल के ज़रिए संचार करते हैं, ठीक है। जो इंटरनेट है इस पर जितने भी कंप्यूटर होते हैं विश्वव्यापी नेटवर्क से जुड़े हैं, ठीक है। कोई भी कंप्यूटर कहीं से भी जुड़ सकता है, चाहे वो इंग्लैंड में बैठा कोई व्यक्ति चला रहा हो, अमेरिका में बैठा कोई व्यक्ति चला रहा हो, तो इंटरनेट की मदद से हम आपस में ऐड हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, ठीक है। जो क्या करते हैं, एक प्रोटोकॉल के ज़रिए संचार करते हैं आपस में। प्रोटोकॉल क्या होता है, तो सूचनाओं के आदान प्रदान संबंधी जो नियम बनाए गए हैं उन्हें प्रोटोकॉल कहा जाता है। ये चीज़ याद कर लेना, एक नंबर में ये पूछ सकता है कि प्रोटोकॉल से आप क्या समझते हैं, तो सूचना के आदान प्रदान संबंधी जो नियम होते हैं वही प्रोटोकॉल कहलाते हैं।
अब इंटरनेट की विशेषता देख लेते हैं, इंटरनेट की विशेषता क्या है। तो पहला तो यही है कि सूचना का आदान प्रदान जो होता है वो शीघ्रता से बिना किसी गलती से हो जाता है। दूसरा कि बड़ी मात्रा में आंकड़ों की खोज हम कर सकते हैं, उसमें ये सहायक है। तीसरा है कि इसकी सहायता से संचार व्यवस्था को हम सरल बना सकते हैं और बहुउपयोगी बना सकते हैं, ठीक है। फिर है कि लेन देन हो जाता है, ट्रांजैक्शन, अगर हम एक देश से दूसरे देश में ट्रांजैक्शन करना है तो इंटरनेट की हेल्प से हो जाता है। बिजनेस करना है तो भी इंटरनेट की हेल्प से हो जाता है। पढ़ाई करनी है तो भी इंटरनेट की मदद से हो जाती है। आप देख ही रहे हैं यूट्यूब के मदद माध्यम से आप पढ़ रहे हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से, फेसबुक के, इंस्टाग्राम से, ठीक है। तो ये भी इंटरनेट की हेल्प से ही हो रहा है। ठीक, फिर साइबर जो वार होता है, हैकिंग वगैरह जो हो जाती है, वो भी इंटरनेट की ही एक विशेषता है, क्योंकि कई सारी चीज़ें आपने देखा कि आजकल हैकर्स बैठे रहते हैं, हैक कर लेते हैं आपकी पूरी आईडी, फिर आपसे रुपए वगैरह मांगते हैं। तो ये साइबर वॉर भी किसकी वजह से होता है, तो इंटरनेट की वजह से होता है। तो ये भी इंटरनेट की एक विशेषता हो जाएगी, ठीक है। तो इंटरनेट की विशेषता आप लिख ही लेंगे, इंटरनेट के बारे में भी आप लिख लेंगे, कुछ ज़्यादा टफ तो है नहीं कि इंटरनेट होता क्या है। तो एक दूसरे से जुड़े कई कंप्यूटरों का जाल होता है जो राउटर व सर्वर के माध्यम से दुनिया के किसी भी कंप्यूटर को आपस में जोड़ लेते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको लिखनी है। अब इंटरनेट के कार्य आपको लिखने हैं तो वही सारे कार्य भी आप लिख सकते हैं कि विश्व के नवीनतम समाचार जो होते हैं वो अतिशीघ्र प्राप्त हो जाते हैं, संक्षिप्त लेकिन महत्वपूर्ण जानकारी का आदान प्रदान हो जाता है। तीसरा कि व्यापारिक समझौते जो होते हैं वो भी हो जाते हैं इंटरनेट की मदद से। आवश्यकता अनुसार जो कंप्यूटर फाइल्स होती हैं उनका स्थानांतरण हो जाता है, मतलब ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। फिर है कि photos, videos, zip files, email वगैरह ये सारी सब चीज़ें भेज सकते हैं इंटरनेट के माध्यम से। फिर है कि वैज्ञानिक शोध से आप जुड़ सकते हैं, आप कोई भी अगर रिसर्च चल रही है साइंटिफिक रिसर्च तो उसके साथ आप जुड़ सकते हैं, उसमें काफ़ी हेल्प हो जाती है इंटरनेट की मदद से, ठीक है। तो ये सारे कार्य हो जाएंगे। फिर इंटरनेट की आवश्यकता के क्षेत्र देख लेते हैं कि किन किन क्षेत्रों में हमें इंटरनेट की ज़रूरत पड़ती है। तो आजकल तो क्या है कि कोई भी क्षेत्र ऐसा बचा नहीं है जहाँ इंटरनेट की हमें आवश्यकता ना पड़ती हो, ठीक है। तो शिक्षा के क्षेत्र में पड़ती है, ऑनलाइन क्लास चलाते हैं, जूम मीटिंग जो चल रही होती है, ऑनलाइन नोट्स वगैरह के लिए। व्यापारिक जगत, अगर व्यावसायिक जगत की बात करें तो आंकड़े जो निकलते हैं, ठीक है, शेयर मार्केट के रिपोर्ट वगैरह किसी भी कंपनी की नियमावली जो होती है, इन सभी की प्राप्ति हो जाती है। फिर है कि संचार प्रौद्योगिकी में, ठीक है, आपको एक दूसरे से बात करनी होती है तो उसमें भी है कि व्हाट्सअप है, फेसबुक है, टेलीग्राम है, यूट्यूब है, इनके माध्यम से आप इंटरनेट पर जुड़ सकते हैं। फिर है कि गृह प्रवेश के क्षेत्र में, ठीक है, घर से संबंधित कई सारी चीज़ें होती हैं, किचन में आप खाना बना रहे हैं, आपको नहीं आ रहा बनाना तो इंटरनेट की हेल्प ले लिया आपने, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। फिर है कि हॉस्पिटल्स या मेडिसिन के क्षेत्र में जो होता है, दवाई ववाई के क्षेत्र में आपने देखा, अब तो हर जितने भी हॉस्पिटल्स वगैरह होते हैं वहाँ पर आपको कंप्यूटर्स देखने को मिल जाएंगे। फिर है कि साइंटिफिक रिसर्च में जो नासा है, इसरो है या और कोई है, ठीक है, तो वहाँ पर भी क्या होता है, इंटरनेट की हेल्प ली जाती है। फिर है कि विश्वव्यापी जो सम्मेलन होते हैं जैसे G twenty, G seven, BIMSTEC, BRICS, ठीक है, ये सारे जितने भी सम्मेलन होते हैं विश्वव्यापी सम्मेलन, इनमें भी इंटरनेट की आवश्यकता होती है। तो ये इंटरनेट की आवश्यकता के क्षेत्र में कहाँ कहाँ आवश्यकता पड़ जाती है इनकी। अब इंटरनेट की प्रमुख सेवाएं देख लेते हैं कि कौन-कौन सी सेवाएं इंटरनेट प्रोवाइड करता है। तो पहला ईमेल, ईमेल की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल, ठीक है, और इससे आशा क्या होता है, जब डाक को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भेजा जाए तो उसे हम ईमेल कहते हैं। इसके माध्यम से संदेश तीव्रता से और संप्रेषित किया जा सकता है, ठीक है। तो ईमेल का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। जब भी हम डाक को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भेजते हैं तो इसे हम ईमेल कहते हैं, ठीक है, ये चीज़ याद कर लेना। और इसके माध्यम से जो संदेश होता है वो जल्दी पहुँच जाता है, ठीक है। दूसरा है फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। अभी फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल क्या होता है कि जितनी भी सेवा इंटरनेट देता है सभी नियमों से चलती हैं, ठीक है।
अभी
तो ये जो नियम होते हैं इन्हीं को प्रोटोकॉल कहते हैं, ठीक है। अगर आप कोई फ़ाइल ट्रांसफ़र कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह तो उसमें कुछ नियम होते हैं, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये भी इंटरनेट की हेल्प से ही आप कर सकते हैं।
तीसरा
तीसरा है इंटरनेट रिले चैट। सर्वप्रथम इसे 1988 में फिनलैंड में विकसित किया गया। इसके माध्यम से एक व्यक्ति एक ही समय में हज़ारों लोगों से कंप्यूटर के द्वारा संचार कर सकता है। इसमें कई भौगोलिक सीमा निश्चित नहीं होती। अच्छा, इसमें कोई भी भौगोलिक सीमा जो होती है वो निश्चित नहीं होती। तो इंटरनेट रिले चैट किसे कहते हैं? इसे 1928 में, अठासी में फिनलैंड के एक व्यक्ति थे, उन्होंने विकसित किया था। और इसके माध्यम से क्या कर सकते हैं आप, एक ही समय पर एक साथ कई सारे लोगों से बातचीत कर सकते हैं या संचार कर सकते हैं। या आपको कोई मैसेज भेजना है पूरी कंट्री में, ठीक है, जितने भी राज्य वगैरह हैं, तो आपने वहाँ से क्या किया, इंटरनेट रिले चैट की हेल्प से सभी से आपने संचार कर लिया, अपनी बात पहुँचा दी, ठीक है, जहाँ भी पहुँचानी थी। और इसमें कोई भी भौगोलिक सीमा निश्चित नहीं होती है। फिर है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, इसकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है एक नंबर में, तो याद रख लेना। वर्ल्ड वाइड वेब कहते हैं इसकी फुल फॉर्म को। इसका संबंध जो होता है वो विश्व फाइलों के संकलन से होता है। इसमें विश्व की जितनी भी फाइलें वो संकलित होती हैं। इसे होम पेज या आरंभ की फाइल भी कहते हैं, ठीक है। इसे क्या कहते हैं, तो होम पेज या आरंभ की फाइल भी कहते हैं। उसका फिर बैंकिंग है, फिल्मी जगत है, चिकित्सा है, प्रिंट मीडिया है, एम एन सीज जो होती हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज, ठीक है, और फिर कृषि के क्षेत्र में, तो इन सारी जगह में इंटरनेट की ज़रूरत पड़ती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विकीपीडिया क्या है। विकीपीडिया के बारे में आपने काफ़ी सुना होगा। तो विकीपीडिया को किसने बनाया था, तो जिमी वेल्स और लैरी सेंगर ने बनाया था। कब बनाया था, 15 जनवरी 2001 को इसे लॉन्च किया था। यह एक मुफ्त ज्ञान कोश है जो दुनिया भर के उन लोग, लाखों लोगों, लाखों योगदानकर्ताओं द्वारा लिखा जाता है जो ज्ञान को बांटने व उनका प्रचार प्रसार करने में विश्वास रखते हैं। इस वेबसाइट की तकनीकी सुविधाओं द्वारा शिक्षा जगत से संबंधित समस्त समस्याओं को दूर करने की चेष्टा की जाती है। यह दो सौ बासठ भाषाओं में मौजूद है। यह भारत की सातवीं सबसे मशहूर वेबसाइट है। विकीपीडिया शब्द दो शब्दों विकी प्लस इंसाइक्लोपीडिया से मिलकर बना है। इसमें पृष्ठों को जोड़ने के लिए वेब ब्राउज़र का प्रयोग किया जाता है। ज्ञान के संबंध, ज्ञान के प्रबंध के क्षेत्र में भी विकीपीडिया का महत्वपूर्ण योगदान है। देखिए विकीपीडिया है क्या, तो विकीपीडिया को बनाया था किसने, जिमी वेल्स और लैरी सेंगर नामक दो व्यक्ति ने बनाया था। कब बनाया था, तो 15 जनवरी 2001 को इसे लॉन्च किया था उन्होंने, ठीक है। एक ये मुफ्त ज्ञान कोश है। मुफ्त ज्ञान कोश से मतलब है आपको कोई भी जानकारी चाहिए आपको यहाँ से मिल सकती है, बस आपको इंटरनेट की मदद चाहिए, आपका इसमें कोई भी रुपये खर्च नहीं होता, ठीक है। ये फ्री मुफ्त ज्ञान कोश है जो क्या है कि कई सारे लोग हैं दुनिया भर में योगदान करता है जो इनको लिखते हैं, ठीक है। इसमें जो भी चीज़ लिखी हुई होती है, अपडेट जो की जाती है टाइम टाइम पर, तो यही सारे लोग करते हैं, ठीक है। कुछ लोगों के पास ये पास होता है, ठीक है। कुछ कह सकते हैं कि विकीपीडिया ने कुछ एजेंट जो होते हैं वो निश्चित कर दिए कि आप इनमें एडिट कर सकते हैं, आप अप्रूव कर सकते हैं कि जो व्यक्ति लिख रहा है वो सही लिख रहा है कि नहीं लिख रहा है, ठीक है। जब अप्रूवल मिल जाता है तो उसे पब्लिश कर दिया जाता है, ठीक है। तो ऐसे करके बहुत सारा जो भी किसी भी चीज़ के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप विकीपीडिया से ले सकते हैं। यह दो सौ बासठ भाषाओं में लिखा हुआ है, ठीक है। शायद ही कोई वेबसाइट होगी जो इतनी भाषाओं में लिखी गई होगी, लेकिन विकीपीडिया जो है वो दो सौ बासठ भाषाओं में मौजूद है और विश्व की सातवीं और भारत की सातवीं सबसे मशहूर वेबसाइट है, ठीक है। सातवें नंबर पर है जो सबसे ज़्यादा देखी जाती है भारत में। और ये दो शब्दों से मिलकर बना है, विकी तथा इंसाइक्लोपीडिया। पहले इंसाइक्लोपीडिया काफ़ी फेमस था, उसके बाद ये विकीपीडिया आया है, ठीक है। तो इन दो चीज़ों से मिलकर बना है और इसमें अगर पेज वगैरह में जोड़ने होते हैं तो हम वेब ब्राउज़र का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ज्ञान के प्रबंध के क्षेत्र में विकीपीडिया का महत्वपूर्ण स्थान है, ये चीज़ याद रख लेना। किसने बनाया था? तो जिमी वेल्स और लैरी सेंगर ने। कब बनाया? तो पंद्रह जनवरी दो हज़ार एक को, ठीक है। इतनी चीज़ें याद रखना। फिर नेक्स्ट टॉपिक है कंप्यूटर नेटवर्क। जब हम दो या दो से अधिक कंप्यूटर को एक दूसरे से केबल या किसी अन्य माध्यम से जोड़ते हैं तो उसे कंप्यूटर नेटवर्क कहते हैं, ठीक है। कोई भी दो कंप्यूटर को अगर हम आपस में जोड़ते हैं या तो केबल के माध्यम से या किसी अन्य माध्यम से, तो उसे हम क्या कहेंगे? कंप्यूटर नेटवर्क कहेंगे। इसका मुख्य उद्देश्य दो अलग-अलग स्थानों पर कंप्यूटर को जोड़ने के लिए किया जाता है, जिनमें केबल, टेलीफोन लाइन, उपग्रह प्रमुख साधन है, ठीक है। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है जोड़ने का? तो दो अलग-अलग स्थानों पर दो कंप्यूटर रखे हुए हैं, तो उनमें डेटा ट्रांसफ़र के लिए हम दो कंप्यूटर को आपस में जोड़ते हैं और उसके जोड़ने के लिए कौन-कौन से साधन का यूज़ करते हैं? तो केबल, टेलीफोन लाइन, उपग्रह, ये प्रमुख साधन होते हैं जिनके माध्यम से हम इन चीज़ों को जोड़ते हैं, ठीक है, दो कंप्यूटर को। अब कंप्यूटर नेटवर्क के उपयोग व अनुप्रयोग देख लेते हैं, क्या है इसका उपयोग है, क्या अनुप्रयोग है, ठीक है। तो पहला है कि सूचनाओं के आदान प्रदान करने के लिए हम दो कंप्यूटर को जोड़ते हैं आपस में। दूसरा है कि संप्रेषण सुविधाएँ प्रदान करने के लिए कि हमें बातचीत करनी होती है, ठीक है, अपनी बात रखनी होती है, विचार विनिमय करने होते हैं, तो इसलिए हम कंप्यूटर नेटवर्क की हेल्प लेते हैं दो कंप्यूटर को जोड़ने के लिए। तीसरा है जो केंद्रीय सूचना भंडार है, उनसे लाभान्वित होना है हमें, ठीक है। आपको पता है कि जितने भी व्यापारी हैं, उद्योगपति हैं, वो सभी जितनी भी जानकारी वो अपने कंप्यूटर वगैरह में रखते हैं या ऑनलाइन बिजनेस से वो जुड़े हुए होते हैं। तो लेकिन नेटवर्क प्रणाली की जब ज़रूरत पड़ती है तो उन्हें वांछित सूचनाएँ जो होती हैं वो मिल जाती हैं, ठीक है। जो अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेसमैन हैं, तो कई सारी सूचनाएँ आपके कंप्यूटर में होंगी, ठीक है। आप एक स्थान से दूसरे स्थान उसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, भेजना चाहते हैं, ठीक है। आप मुंबई में रहते हैं, अगर आपको दिल्ली आना पड़ा तो आप सूचनाएँ तो ऐसे तो लेकर नहीं आएंगे, ठीक है, तो वहाँ से ट्रांसफ़र कर देंगे ईमेल के ज़रिए या किसी और के ज़रिए, ठीक है, तो आपको सूचनाएँ यहाँ पे मिल जाएंगी। तो इसलिए भी हमें कंप्यूटर नेटवर्क की ज़रूरत है ताकि हम दो कंप्यूटर को आपस में जोड़ सकें। उसके बाद है इलेक्ट्रॉनिक वाणिज्य, ठीक है, जो ऑनलाइन मार्केटिंग वगैरह होती है उसमें हेल्प मिल जाती है कंप्यूटर नेटवर्क की। फ़ाइल आसानी से उपयोगकर्ताओं के बीच में साझा कर पाते हैं हम, ठीक है, जिन्हें यूजर्स जो होते हैं, जिन्हें ज़रूरत होती है फ़ाइल्स की, तो उन्हें आराम से हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। फिर है कि फाइनेंशियल जो सर्विसेज वगैरह होती हैं, पेमेंट वगैरह करने का, ठीक है, रुपये वगैरह भेजने का, ये भी सारी हेल्प मिल जाती है कंप्यूटर नेटवर्क से। मैन्युफैक्चरिंग, अगर कोई प्रोडक्ट हम बना रहे हैं तो उसमें भी हमें काफ़ी हेल्प लगती है कंप्यूटर नेटवर्क की। फिर है कि मनोरंजन उद्योग जो होता है, मूवीज़ वगैरह हम देखते हैं, गाने वगैरह हम डाउनलोड कर लेते हैं, तो इन सब में भी कंप्यूटर नेटवर्क की हेल्प लगती है। फिर सोशल मीडिया वगैरह है, इनसे भी अगर हमें जुड़ना है आपस में तो भी हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी? कंप्यूटर नेटवर्क की पड़ेगी। तो ये सारे पॉइंट्स हैं ना याद कर लेना।
फिर पूछा।
जा सकता है कि पार्ट्स ऑफ नेटवर्क लिखिए, नेटवर्क के बारे में बताइए और उसके पार्ट्स के बारे में बताइए। तो देखिए कंप्यूटर जो नेटवर्क होता है उसके तीन पार्ट्स होते हैं प्रमुख रूप से। पहला होता है सर्वर, दूसरा होता है क्लाइंट और तीसरा होता है राउटर, ठीक है। तो पहले सर्वर के बारे में जान लेते हैं। सर्वर जो होता है वो नेटवर्क के उस भाग को कहते हैं जो उपयोगकर्ता को विभिन्न सूचनाएं जैसे कि फाइलों को प्रिंट करना, शेयर करना, एक स्थान से दूसरे स्थान भेजना आदि होता है, ठीक है। तो सर्वर क्या है? तो नेटवर्क का वह भाग जो उपयोगकर्ताओं को विभिन्न सूचनाएँ प्रदान करता है, ठीक है, तो उसे हम सर्वर कहते हैं। जैसे क्या क्या सुविधा, तो जैसे फाइलों को प्रिंट करना, शेयर करना, एक स्थान से दूसरे स्थान भेजना, ये सारी सुविधाएँ। फिर दूसरा क्लाइंट, सर्वर के द्वारा जिस कंप्यूटर को सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं वह प्राप्त करता हुआ रिसीवर ही क्लाइंट कहलाता है, ठीक है। जैसे कि क्या है कि हम कोई सूचना भेज रहे हैं किसी को तो हम सर्वर हो गए, ठीक है, लेकिन जिस जो जिसे हम भेज रहे हैं अगर उसे वो रिसीव हो जाती है तो वो क्या कहलाएगा, वो क्लाइंट कहलाएगा, ठीक है। जिससे सूचनाएँ हम भेज रहे हैं वो क्या कहलाएगा, क्लाइंट कहलाएगा। तो सर्वर के द्वारा जिस कंप्यूटर को सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं वह प्राप्त करता हुआ रिसीवर ही क्या कहलाता है, क्लाइंट कहलाता है। इसे वर्क स्टेशन भी कहा जाता है, ठीक है। क्लाइंट को हम क्या कह सकते हैं, वर्क स्टेशन भी कह सकते हैं। फिर रूटर्स किसे कहते हैं, राउटर्स में होता है कि यह एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है जो डेटा को कंप्यूटर नेटवर्कों को भेजता है, ठीक है। तो कंप्यूटर नेटवर्क तक डेटा कौन भेजता है, तो राउटर भेजता है। राउटर दो या दो से अधिक नेटवर्कों के बीच जंक्शन की तरह कार्य करता है ताकि उनके बीच डेटा की पैकेट इधर उधर हो सके। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि बीच में यही इंसान बैठा है, उधर से डेटा आया तो इधर भेज दिया, इधर से डेटा आया तो उधर भेज दिया, ठीक है। तो एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है राउटर, जो क्या करता है, डेटा को कंप्यूटर नेटवर्क तक भेजता है, ठीक है। तो दो या दो से अधिक नेटवर्क के बीच में ये कैसे काम करता है, तो जंक्शन की तरह काम करता है, जहाँ से डेटा का आदान प्रदान होता रहता है ताकि वो डेटा के पैकेट जो है वो इधर उधर कर सके, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें होती हैं, पार्ट्स याद कर लेना नेटवर्क के तीन ही हैं, सर्वर, क्लाइंट और राउटर। अब नेटवर्क के प्रकार पढ़ लेते हैं, हमने फर्स्ट सेम में भी पढ़े थे, ठीक है। तो नेटवर्क तीन प्रकार के होते हैं, लैन, बैंड, मैन, ठीक है। लैन की फुल फॉर्म होती है लोकल एरिया नेटवर्क, जो बिल्कुल छोटे से एरिया में चालू रहता है। मेट्रो मैन का होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, जो बड़े बड़े शहरों में होता है। फिर होता है वाइड एरिया नेटवर्क, जो पूरे देश को संभाल लेता है, ठीक है। तो चलिए इनके बारे में जान लेते हैं। एक छोटे से छोटा नेटवर्क एक कमरे से शुरू होकर पूरे वर्ल्ड को कनेक्ट कर सकता है, ठीक है। जो नेटवर्क है वो एक छोटे से कमरे से शुरू होता है और पूरे वर्ल्ड को कनेक्ट कर सकता है। अब सबसे पहले लैन की बात कर लेते हैं। यह वह नेटवर्क है जो एक छोटे से एरिया में सीमित होता है। यह नेटवर्क एक छोटे से ऑफिस या फिर स्कूल में बनाया जा सकता है। दो या दो से अधिक कंप्यूटर को एक ही जगह कनेक्ट करने वाले नेटवर्क को भी लैन कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए हम अपने स्कूल में जो नेटवर्क यूज़ करते हैं, अपने ऑफिस में जो नेटवर्क यूज़ करते हैं, वो लैन का एग्जाम्पल है। किस, ठीक है, किसका एग्जाम्पल है, तो लैन का एग्जाम्पल है, मतलब कि लोकल एरिया नेटवर्क का एग्जाम्पल है। इसमें हम या दो से दो से दो या दो से अधिक कंप्यूटर को एक ही जगह कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो नेटवर्क होता है वो लैन कहलाता है, ठीक है। और एक छोटे से एरिया में ये सीमित रहता है, ठीक है। इसका एरिया जो होता है वो सबसे छोटा होता है लैन का। फिर आता है मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। यह वह नेटवर्क है जिसमें बहुत सारे लैन मिलकर एक बड़े नेटवर्क का निर्माण करते हैं जो आपस में जुड़े होते हैं। इसका जो एरिया होता है वो 10 किलोमीटर से शुरू होकर 100 किलोमीटर तक हो सकता है, ठीक है। तो एक बड़ा शहर जो है हम कह सकते हैं कि वो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क से जुड़ा होता है। वहाँ पर जितने भी कंप्यूटर होंगे वो किससे जुड़े होंगे, तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क से वो जुड़े होंगे, ठीक है। तो यह नेटवर्क जो होता है वो लैन के मुकाबले बहुत बड़ा होता है, ठीक है। कई सारी लैन को मिलकर एक मैन बनता है, ठीक है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क बनता है, ठीक है। और ये आपस में इसमें कंप्यूटर जुड़े होते हैं और इसका जो एरिया होता है वो कितना होता है, तो 10 किलोमीटर से लेकर 100 किलोमीटर तक होता है। फिर तीसरा आता है wide area network. Wide area network की बात करें तो यह वह नेटवर्क है जो कि भौगोलिक दृष्टि से पूरी पृथ्वी पर स्थित होता है। इससे एक देश से दूसरे देश में कम्युनिकेशन आसानी से हो सकता है।
इसका एरिया सीमित नहीं होता, ठीक है। तो वाइड का मतलब है कि पूरा विश्व को एक साथ जोड़ रहा है, ठीक है। तो इसका कोई भौगोलिक सीमा निश्चित नहीं है, आप कहीं से कहीं भी कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। अमेरिका से इंडिया में कनेक्ट हो सकते हैं, अमेरिका से रूस में कनेक्ट हो सकते हैं, अमेरिका से जापान में कनेक्ट हो सकते हैं। तो ऐसा जो नेटवर्क एरिया होता है वो वाइड एरिया नेटवर्क कहलाता है, वैन कहलाता है, ठीक है। तो क्लियर हो गया होगा आपको। अब हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो डीएलएड के एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। तो इन्हीं में से दोबारा रिपीट हो जाएंगे काफ़ी क्वेश्चंस, ठीक है, और कुछ मिलते जुलते ही इनसे रहेंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन था वो था ऑनलाइन चैटिंग से क्या लाभ है, ठीक है। ऑनलाइन चैटिंग आपने बहुत सुना होगा, ठीक है, आप लोग डेली करते भी रहते हैं, यहाँ तक कि मैं जो लाइव क्लास लेता हूँ उसमें भी आप लोग चैटिंग ही करते रहते हैं, ठीक है। तो आप अच्छे से जानते होंगे कि इसके क्या लाभ हैं, ठीक है। तो पहला लाभ ये है कि टीचर्स और स्टूडेंट को कंप्यूटर व इंटरनेट के बारे में ज्ञान प्राप्त होता है, ठीक है, क्योंकि टीचर्स यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है, वो भी चैटिंग कर रहे होते हैं, स्टूडेंट भी कर रहे होते हैं, तो आपस में चीज़ें सीखते रहते हैं। तो इससे क्या होता है कि कंप्यूटर व इंटरनेट के बारे में काफ़ी जानकारी उन्हें प्राप्त हो जाती है। दूसरा कि इस प्रक्रिया से दूर दराज में किसी व्यक्ति से दृश्य रूप के समान बातचीत कर सकते हैं, ठीक है, मतलब सेम वैसे ही बात कर सकते हैं जैसे कोई व्यक्ति ठीक हमारे सामने बैठा हो, ठीक है। तीसरा क्या है कि व्यक्ति को टाइपिंग का ज्ञान प्राप्त होता है, ठीक है, आप टाइप करके चैटिंग करते हैं ना, टाइपिंग का ज्ञान प्राप्त हो जाता है, ठीक है। कुछ ऐसे भी होते हैं कि इसमें आप सामने देख सकते हैं और चैटिंग के माध्यम से बातचीत कर सकते हैं। फिर है कि लिखित विचार प्राप्त होते हैं, ठीक है, लिखकर आप बातें करते हैं तो लिखित विचार प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो उसमें व्हाट्सअप भी आ जाता है आपका, फेसबुक भी आ जाता है, उसमें भी मैसेज वगैरह आप करते हैं, टेलीग्राम में भी करते हैं, ठीक है, स्नैपचैट में भी कर लेते हैं। तो ये सारे क्या है कि लिखित विचार भी इनसे प्राप्त हो जाते हैं। और क्या है कि कम समय लगता है, खर्चा भी कम होता है, ठीक है, ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं होता। पहले क्या लेटर के माध्यम से करते थे, काफ़ी टाइम जाता था, लेकिन अब क्या है कि सीधा मैसेज चला जाता है, एक दो सेकंड लगता है, वो भी नहीं लगता, ठीक है। तो ये ऑनलाइन चैटिंग के लाभ है, ठीक है, आप इसे लिख सकते हैं अच्छे से। दूसरा कि डिजिटल विषय वस्तु के साधन कौन सो कौन कौन से हैं, ठीक है, कि मतलब डिजिटल विषय वस्तु से मतलब है कि ऐसी चीज़ें जिसमें आप डिजिटल रूप में क्या करते हैं, अपनी चीज़ों को एक दूसरे से शेयर कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, ठीक है। तो डिजिटल विषय वस्तु के साधन पूछे गए हैं। तो इसमें पहले ई बुक्स आ जाता है। ई बुक्स का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक बुक्स, ठीक है, जो डिजिटल माध्यम में जो बुक्स होती हैं आपकी, उन्हें हम ई बुक्स कहते हैं। दूसरा है ओवरहेड प्रोजेक्टर, ठीक है, आपने ऊपर प्रोजेक्टर देखा होगा, स्क्रीन पर लाइट पड़ती है, फिर हमें दिखता है कि क्या चल रहा है स्क्रीन पर, ठीक है, तो उसे ओवरहेड प्रोजेक्टर कहते हैं। फिर स्लाइड जो होता है, आपने देखा होगा पावर पॉइंट वगैरह देखा होगा, उसमें स्लाइड चलती रहती है, एक खत्म हुई फिर दूसरी आ गई, तीसरी आ गई, ऐसे करके। फिर सी डी डी वी डी आप सभी जानते होंगे, C D D V D training videos जो रहते हैं वो भी डिजिटल विषय वस्तु है, ठीक है। हम क्या करते हैं, किसी चीज़ की हमें जानकारी चाहिए होती है तो उसका कोई ना कोई ट्रेनिंग वीडियो बना दिया जाता है कि किसी फॉर्म को कैसे भरें, तो ये पूरा समझा देते हैं लोग, ठीक है। फिर है विकीपीडिया, विकीपीडिया से काफ़ी हेल्प रहती है। तो ये सारे क्या हैं, डिजिटल विषय वस्तु हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है कि स्मार्ट क्लास से क्या अभिप्राय है, क्या लाभ है। तो स्मार्ट क्लास आप काफ़ी सुन रहे होंगे आज के समय में, ठीक है, मोदी जी भी काफ़ी बातचीत करते रहते हैं स्मार्ट क्लास की। तो स्मार्ट क्लास से तात्पर्य ऐसे नवीन शिक्षण प्रक्रिया से है जहां शिक्षा प्रदान करने के लिए किसी विद्यालय भवन की आवश्यकता नहीं पड़ती। यहाँ नए-नए तकनीकी साधनों द्वारा शिक्षा प्रदान कराई जाती है। इससे श्रम, व्यय, समय की बचत होती है। इससे निम्नलिखित, इसके निम्नलिखित माध्यम है mobile phone, teleconferencing, computer, internet आदि। देखिए स्मार्ट क्लास क्या होती है? स्मार्ट क्लास ऐसी क्लास को कहते हैं जिसके लिए हमें किसी विद्यालय की ज़रूरत नहीं पड़ती, किसी क्लासरूम की ज़रूरत नहीं पड़ती, किसी ब्लैक बोर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है, बेंचों की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। तो हमें कोई भी भौतिक चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है स्मार्ट क्लास के लिए। इसमें क्या होता है कि हम नए-नए तकनीकी जो साधन होते हैं उनके माध्यम से शिक्षा प्रदान करते हैं बच्चों को, ठीक है। अब जैसे क्या कि मैं हूँ, मैं अपने घर से पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है, आप अपने घर में पढ़ रहे हैं। अब इसके लिए कोई विद्यालय तो नहीं बनवाया हमने, ठीक है, कोई क्लासरूम नहीं बनवाया, कोई बोर्ड नहीं बनवाया कि आप मेरे सामने बैठे तभी मैं आपको पढ़ा सकता हूँ, ठीक है। तो मैं अपने घर से आराम से पढ़ा रहा हूँ आपको, आप अपने घर में आराम से पढ़ रहे हैं। तो यही चीज़ होती है कि जहाँ पे नए-नए तकनीकी साधनों के द्वारा शिक्षा प्रदान कराई जाती है तो वही क्लास स्मार्ट क्लास कहलाती है। इसमें क्या होता है, इससे श्रम, व्यय, ठीक है, जो खर्चा वगैरह होता है, समय, इन सभी चीज़ों की बचत हो जाती है। और इसके निम्नलिखित माध्यम है, ठीक है, किन-किन माध्यम से हम स्मार्ट क्लास चला सकते हैं, तो मोबाइल फ़ोन के ज़रिए, ठीक है, मोबाइल फ़ोन के ज़रिए मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, कंप्यूटर, इंटरनेट, ये सारे साधन हैं, ये सारे माध्यम हैं स्मार्ट क्लास के, ठीक है, तो इन्हें याद कर लेना। फिर इसके लाभ पूछ लिए जाते हैं कि स्मार्ट क्लास के लाभ क्या होते हैं या उपयोगिता क्या है आज के समय में स्मार्ट क्लास की। तो पहला ये है कि कहीं आने जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, स्क्रीन पर सभी तथ्य मिल जाते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आपको कोचिंग करनी है तो आप क्या करेंगे, अपनी डिस्ट्रिक्ट के लिए बस पकड़ेंगे, फिर वहाँ जाएंगे, वहाँ पे तीन घंटे पढ़ेंगे, फिर उसके बाद फिर बस पकड़ के वापस आएंगे, तो ये सब नहीं होता, ठीक है। जो क्लासेस होती हैं वो रुचिकर होती है कि काफ़ी चीज़ें स्क्रीन पर आपको देखने को मिलती रहती हैं, ठीक है, फोटोज़ वगैरह के माध्यम से भी दिखा देते हैं। फिर है कि मनपसंद विषय घर बैठकर पढ़ सकते हैं, ठीक है, जो भी आपका फेवरेट सब्जेक्ट है उसकी क्लासेस आप खोल सकते हैं, वही पढ़ सकते हैं। फिर है कि इसका व्यवहारिक महत्व भी है, गोपनीय समस्याओं जैसे यौन रोग, गर्भ निरोध आदि का ज्ञान भी प्राप्त कर सकते हैं। मतलब कई सारी ऐसी जानकारियाँ होती हैं जो आप दूसरे से शेयर नहीं कर सकते, पूछ नहीं सकते, तो उनकी जानकारी भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। फिर है कि शारीरिक विकलांग जो छात्र होते हैं उनके लिए बहुत उपयोगी होती है, ठीक है। अब वो कहीं आ जा नहीं सकते जल्दी, ठीक है, उन्हें बहुत तकलीफ होती है, उनके लिए कोई ना कोई चाहिए, तो ऐसे जो बच्चे होते हैं उनके लिए बहुत अच्छी रहती हैं क्लासेस की, घर बैठ के वो आराम से पढ़ सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एजुसेट किस प्रकार का कार्यक्रम है। ये कई बार क्वेश्चन आता रहता है, 2017-18 में आ चुका है, ठीक है। अगर एक नंबर में आएगा या तो दो नंबर में आएगा, ठीक है, तो इसके बारे में जरूर पढ़ लेना है एजुसेट क्या है। तो देखिए एजुसेट जो है वो एक शैक्षणिक उपग्रह है, ठीक है। एजुसेट किसका नाम है, एक उपग्रह का नाम है जो किससे संबंधित है, तो शिक्षा से संबंधित है। इसे भारतीय अंतरिक्ष संस्थान यानी कि इसरो द्वारा सितंबर 2004 में एक कृत्रिम उपग्रह के रूप में स्थापित किया गया था। तो इसे स्थापित किसने किया था, तो इसरो ने इसे स्थापित किया था 2004 में, ठीक है, सितंबर 2004 में इसे स्थापित किया था एक कृत्रिम उप-, उपग्रह के रूप में। इसे शिक्षण सेवा प्रदान करने के उद्देश्य से छोड़ा गया था। इससे भारत में दूरस्थ शिक्षा प्रणाली को प्रभावशाली ढंग से चलाने में सफलता मिली, ठीक है। तो ये क्या था, क्यों इसे किस उद्देश्य से छोड़ा गया था? तो शिक्षण सेवा प्रदान करने के उद्देश्य से इसे छोड़ा गया था। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ, जो दूरस्थ शिक्षा प्रणाली थी उसे प्रभावशाली ढंग से चलाने में सफलता मिली थी। ठीक है, अब इसी का दूसरा नाम जी सेट थ्री भी है। अगर आपसे पूछा जाए कि एजुसेट का दूसरा नाम क्या है तो क्या है, तो जी सेट थ्री। हो सकता है आपसे एजुसेट ना लिख के आए, जी सेट थ्री लिख के आए कि जी सेट थ्री किस प्रकार का कार्यक्रम है, तो इसका मतलब वो एजुसेट के बारे में ही पूछ रहा है। तो ये चीज़ याद रखना, हो सकता है कि नंबर में भी पूछ लेगा ये ऑप्शनल में। ठीक है, तो जी सेट थ्री है वो एजुसेट का ही दूसरा नाम है। एजुकेशन से जोड़ने के लिए इसका नाम एजुसेट रखा गया था। ठीक है, क्योंकि हमें शिक्षा से जोड़ना था इसलिए हमने इसका नाम एजुसेट रख दिया। एजुसेट का पूरा नाम है एजुकेशनल सैटेलाइट। ठीक है, तो एजुसेट जो है वो शॉर्ट फॉर्म है, फुल फॉर्म इसकी क्या है, तो एजुकेशनल सैटेलाइट इसकी फुल फॉर्म है। इसे पाठशाला स्तर से उच्च शिक्षा तक सुदूर शिक्षा के लिए बनाया गया था। इसे क्यों बनाया गया, तो पाठशाला स्तर से लेकर जो उच्च शिक्षा है उन सभी के लिए इसे बनाया गया था। ठीक है, तो एजुसेट के बारे में आप अच्छे से लिख सकते हैं कि एक शैक्षणिक उपग्रह इसरो ने इसे सितंबर 2004 में इसलिए छोड़ा था ताकि शिक्षण सेवा को प्रदान किया जा सके। इससे क्या हुआ कि दूरस्थ शिक्षा प्रणाली को प्रभावशाली ढंग से चलाने में सफलता मिली। इसका दूसरा नाम जी सेट थ्री है और इसका नाम एजुकेशन से जोड़ने के लिए एजुसेट रखा गया, जिसकी फुल फॉर्म होती है एजुकेशनल सैटेलाइट। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ चुका है 2017 में कि टेलीविज़न पर शिक्षा से संबंधित कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जाते हैं, तो ये तो आप काफ़ी बना बना कर भी लिख सकते हैं। ठीक है, आपको पता ही होगा। तो इसमें देखिए माही बे करके एक पहले आता था। ठीक है, इसमें बॉडी इमेज इशू, जैसे कोई मोटा है कोई पतला है, तो इससे संबंधित ये चीज़ थी। ठीक है, ये सीरियल था माही बे। दूसरा था ब्रेकिंग बैड, एक सीरीज़ है, केमिस्ट्री पे आधारित है ये सीरीज़। ठीक है, हॉलीवुड की नेटफ्लिक्स पे ये रिलीज़ हो चुकी है, तो काफ़ी अच्छी सीरीज़ है, बहुत नाम है इसका। फिर तीसरी गुमराह करके एक सीरियल आता था दूरदर्शन पे, डी डी वन पर। ठीक है, इसमें सुरक्षा को लेकर जागरूक किया जाता था। फिर एक सेक्स एजुकेशन करके सीरीज़ है, ठीक है, तो इसमें सेक्स एजुकेशन से संबंधित काफ़ी जानकारियाँ मिलती हैं। फिर है चक्रवर्ती सम्राट अशोक करके, इसमें इतिहास की जानकारी हमें मिल जाती है। फिर आता है केबीसी, कौन बनेगा करोड़पति, आपने सभी ने देखा होगा, अमिताभ बच्चन होस्ट करते हैं। ठीक है, तो इसमें जनरल नॉलेज की काफ़ी चीज़ें हमें जानने को मिलती हैं। फिर है द बिग थ्योरी, ये विज्ञान से संबंधित है। तो ये सारे सीरियल हैं या हम कह सकते हैं शो हैं जो टेलीविज़न पर शिक्षा से संबंधित हैं। ठीक है, तो इनके सभी के नाम याद कर लेना, कम से कम पाँच के तो कर ही लेना। फिर शैक्षिक दूरदर्शन की उपयोगिता पूछेगी कि शैक्षिक दूरदर्शन की उपयोगिता क्या है। 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो हमें दूरदर्शन के बारे में पहले पता होना चाहिए कि दूरदर्शन किसे कहते हैं, उसके बाद ही हम लिख सकते हैं शैक्षिक दूरदर्शन के बारे में। हो सकता है दूरदर्शन के बारे में एक नंबर में पूछ लिया जाए और शैक्षिक दूरदर्शन के बारे में दो नंबर में पूछ लिया जाए। देखिए, दूरदर्शन का अर्थ होता है दूर से देखना। ठीक है, तो दूरदर्शन का मतलब क्या है कि दूर से देखना। हम टेलीविज़न पर देख रहे हैं तो मतलब बहुत दूर से ही देख रहे हैं चीज़ों को, तो दूरदर्शन का अर्थ यही होता है कि दूर से देखना। दूरदर्शन पर शैक्षिक महत्व के कार्यक्रम प्रसारण को शैक्षिक दूरदर्शन के नाम से जाना जाता है। जब दूरदर्शन पर हम शैक्षिक जो शिक्षा से संबंधित कोई अगर हम कार्यक्रम चलाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, तो शैक्षिक दूरदर्शन के नाम से हम उसे जानते हैं। ठीक है, तो दूरदर्शन का अर्थ क्या होता है, दूर से देखना। और शैक्षिक दूरदर्शन का महत्व क्या होता है कि कार्यक्रम प्रसारण को शैक्षिक दूरदर्शन नाम इसलिए दिया गया क्योंकि वो शिक्षा से संबंधित प्रोग्राम जब उसमें चलते हैं तो उसे हम शैक्षिक दूरदर्शन नाम दे दिया।
उपयोगिता क्या है शैक्षिक दूरदर्शन की, वो देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि शिक्षा से संबंधित इसमें कार्यक्रम प्रसारित होते हैं, इसलिए इसे हम शैक्षिक दूरदर्शन कहते हैं। तो पहला उपयोगिता ये है कि छात्रों की सभी ज्ञानेंद्रियों का एक साथ प्रयोग होता है, ठीक है। आप अगर बोर्ड पे टीचर आपको पढ़ाता है तो आप सुनते हैं बातों को, ठीक है, देखते हैं बोर्ड पर, ठीक है। गुरुकुल प्रणाली में क्या था कि सिर्फ सुनते थे हम चीज़ों को, ठीक है, खाली एक ही ज्ञानेंद्रिय हमारी सक्रिय रहती थी। लेकिन दूरदर्शन में क्या होता है कि सभी ज्ञानेंद्रियों का एक साथ प्रयोग होता है। हम देखते भी हैं, सुनते भी हैं, समझते भी हैं, ठीक है, और कोई चीज़ दिखाई जाती है तो उस पर भी ज़्यादा फोकस रहता है हमारा। तो जितनी भी ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं वो सारी सक्रिय होती हैं। दूसरा है कि वे विद्यार्थी जो विद्यालय में प्रवेश नहीं ले पाते उन्हें शैक्षिक अवसर मिलता है। कई सारे विद्यार्थी जो स्कूल नहीं जा सकते, गरीब हैं, नहीं जा सकते, तो कहीं ना कहीं बैठे, कहीं टीवी चल रही तो बैठ गए, देखने लग गए दूरदर्शन कार्यक्रम, तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। तीसरा कि साक्षरता कार्यक्रमों के लिए शैक्षिक दूरदर्शन बहुत ज़रूरी है। अगर आपको साक्षर बनाना है लोगों को तो उसमें ये काफ़ी हेल्प करते हैं, ठीक है। फिर है कि शिक्षकों के लिए सेवाकालीन कार्यक्रमों के लिए जो टीचर्स होते हैं उनके लिए भी कई सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं, उन्हें कैसे ट्रेनिंग देनी चाहिए, ठीक है, उन्हें कैसे पढ़ाना चाहिए, तो उन्हें भी ट्रेनिंग उनके लिए भी ज़रूरी होती है, ठीक है। तो उनके लिए भी कई कार्य कार्यक्रम जो होते हैं वो प्रसारित किए जाते हैं। फिर है कि छात्रों को उच्च स्तरीय शिक्षा प्रदान करने के लिए भी कई सारे जो कार्यक्रम है वो चलाए जाते हैं। फिर है कि विद्यार्थियों को प्रेरित करने में कई सारी कहानियाँ चलती हैं बच्चों वाली, ठीक है। उनसे क्या होता है, या पहले शक्तिमान आता था, शक्तिमान में लास्ट में आता था छोटी-छोटी मगर मोटी बातें, तो उसमें भी क्या था कि हम लोग प्रेरित करते थे, ठीक है, प्रेरित किया जाता है बच्चों को अच्छे काम करने के लिए। फिर है कि सृजनात्मक सहयोग प्रदान करने में कई सारे कार्यक्रम आर्ट एंड क्राफ्ट से संबंधित होते हैं, ठीक है, जिसमें कई चित्र वगैरह बनाए दिखाए जाते हैं कि कैसे आप आर्ट बना सकते हैं, कैसे घर की फालतू की चीज़ों से अच्छी-अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो बच्चा होता है वो क्रिएटिव बनता है, ठीक है। तो सृजनात्मक सहयोग प्रदान करने में भी शैक्षिक दूरदर्शन की बहुत बड़ी उपयोगिता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स को आप लिख सकते हैं, याद कर लेना अच्छे से। अगर आपको कभी लगता है कि पेपर आ गया है, हम कुछ भी याद कर रहे हैं, याद नहीं हो रहा, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचना। जब आप पेपर आएगा आपके सामने, आप ये सारी चीज़ें आपको फिर से याद आ जाएंगी, ठीक है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ई बुक से आप
क्या समझते हैं, 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए ई बुक का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक बुक, यानी कि डिजिटल रूप में पुस्तक। ई पुस्तकें कागज़ की बजाय डिजिटल संचिका के रूप में होती हैं, जिन्हें कंप्यूटर, मोबाइल एवं डिजिटल यंत्रों द्वारा पढ़ा जा सकता है। इन्हें इंटरनेट पर भी छापा या पढ़ा जा सकता है। ये कई फाइल फॉर्मेट में होती हैं, जिसमें सबसे प्रचलित फॉर्मेट पीडीएफ है, ठीक है। देखिए ई बुक क्या होता है, तो ई बुक मैंने आपको बताया इलेक्ट्रॉनिक बुक इसकी फुल फॉर्म होती है। अब ये क्या होती है कि डिजिटल रूप में ये संचित होती हैं, ठीक है, डिजिटल रूप में ही होती हैं, उसी में स्टोर होती हैं। तो आप सिर्फ डिजिटल रूप में ही पढ़ सकते हैं, कुछ ना कुछ यंत्रों के माध्यम से ही आप इसे पढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं कि कागज़ की ये बनी हुई है, आप कागज़ पलटेंगे तो दूसरा पेज आ जाएगा, तो ऐसा नहीं होता। तो ये डिजिटल रूप में पुस्तकें होती हैं। ये पुस्तकें जो होती हैं वो कागज़ की बजाय किसमें स्टोर होती हैं, तो डिजिटल संचिका के रूप में ये होती हैं, जिन्हें हम किनके माध्यम से पढ़ सकते हैं, तो कंप्यूटर, मोबाइल या डिजिटल यंत्रों के माध्यम से इन्हें पढ़ सकते हैं, ठीक है। इन्हें इंटरनेट पर छापा भी जा सकता है और स्टोर भी किया जा सकता है, ठीक है। और क्या है कि ये कई फाइल फॉर्मेट में होती हैं, जिसमें सबसे प्रचलित जो फॉर्मेट है वो पीडीएफ है, ठीक है। पीडीएफ जो है वो सबसे प्रचलित फॉर्मेट है, आप भी देख रहे हैं नोट्स वगैरह आपको पीडीएफ फॉर्म में ही मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद है कि ई बुक रीडर क्या होता है, तो ई पुस्तकों को पढ़ने के लिए एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है, जिसे ई बुक रीडर कहते हैं, ठीक है। एक नंबर में आता है कि ई बुक रीडर क्या है, तो जो ई पुस्तकें होती हैं, इलेक्ट्रॉनिक जो बुक्स होती हैं, उन्हें पढ़ने के लिए एक सॉफ्टवेयर की हमें ज़रूरत पड़ती है, जिसे हम क्या कहते हैं, ई बुक रीडर कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑनलाइन परीक्षाओं के प्रमुख उद्देश्य क्या हैं? ठीक है, ऑनलाइन परीक्षाएँ काफ़ी कराई जा रही हैं, जितने भी बड़े-बड़े एग्जाम हैं अब सब ऑनलाइन होने लगे हैं। सीटेट भी ऑनलाइन हो गया था, इस बार ऑफलाइन कर दिया गया। तो इनके उद्देश्य क्या होते हैं? तो पहला यही होता है कि इसके माध्यम से छात्रों को वर्तमान समय की तकनीकी एवं कंप्यूटर का ज्ञान होता है कि आज के समय में कैसा समय बदल चुका है, कि अब हम ओ एम आर का यूज़ नहीं कर रहे हैं, सीधे-सीधे ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा दे रहे हैं। तो जो आज के समय की तकनीकी है और जो कंप्यूटर, उसका भी ज्ञान होता है बच्चों को। दूसरा कि प्रश्न पत्र आउट होने की समस्या बहुत कम होती है, ठीक है, लेकिन होता है पेपर आउट, लेकिन कह देते हैं कि प्रश्न पत्र आउट होने की समस्या बहुत कम रहती है। तीसरा कि धन व समय की बचत होती है, ठीक है, काफ़ी धन भी बच जाता है, समय भी बच जाता है, ठीक है। फिर है कि इसके मूल्यांकन की जो प्रक्रिया होती है वो सरल एवं पारदर्शी होती है, क्योंकि इसका मूल्यांकन बहुत जल्दी हो जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ही इसका मूल्यांकन भी होना होता है, तो बहुत जल्दी कॉपी भी चेक हो जाती है, बहुत जल्दी रिजल्ट भी आ जाता है। फिर है कि ऑनलाइन मॉक टेस्ट से अच्छा अभ्यास हो जाता है, तो मुख्य परीक्षा में कठिनाई नहीं होता, कठिनाई नहीं होती, ठीक है। तो ऑनलाइन टेस्ट वगैरह भी होते रहते हैं, आपने देखा कई लोग जो होते हैं कंपनीज, वो ऑनलाइन मॉक पेपर जो होती है वो बेचती है, ठीक है, आपको स-, खरीदना होता है उसका, फिर आप ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि अच्छा खासा अभ्यास हो जाता है ऑनलाइन परीक्षाओं का, और जो मुख्य परीक्षा होती है फिर उसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं होती हम लोगों को। तो ये सारे उद्देश्य हैं ऑनलाइन परीक्षाओं के। फिर एम एस वर्ड क्या है? अब हमें सभी को पढ़ना है, एम एस ऑफिस के बारे में जितनी भी चीज़ें आती हैं वो सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। तो सबसे पहले एम एस वर्ड के बारे में जान लेते हैं। इनमें से किसी दो के बारे में तो पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। एम एस वर्ड के बारे में पूछा जा सकता है, एम एस एक्सेल के बारे में पूछा जा सकता है कि इसमें क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको लिखनी होंगी। तो इन चीज़ों को अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो देखिए एम एस वर्ड क्या है, किसी भी विद्यालय कार्यालय का कार्य अपने प्रतिष्ठान या कंपनी में होने वाले कार्यों की व्यवस्था करना तथा उनकी प्रगति पर नज़र रखना होता है। इसके लिए उसे कार्यालय में विभिन्न प्रकार की सूचनाओं का संकलन, वर्गीकरण, रख रखाव किया जाता है तथा इनके आधार पर वर्तमान भविष्य में निर्णय लिए जाते हैं तथा प्लानिंग की जाती है। देखिए एम एस वर्ड में हम करते क्या हैं कि किसी भी विद्यालय में अगर हम पढ़ा रहे हैं या किसी कार्यालय कार्यालय में हम काम कर रहे हैं या किसी कंपनी में हम काम कर रहे हैं, तो कई सारे कार्य उसमें होते हैं, ठीक है। कई सारे कार्यों की व्यवस्था करनी पड़ती है, उनकी प्रगति क्या प्रोग्रेस है उस पर नज़र रखनी पड़ती है। इसके लिए हम क्या करते हैं कि जो कार्यालय होता है, जो विद्यालय होता है, उसमें कई प्रकार की सूचना को संकलन करते हैं, उन्हें टाइप करते हैं, ठीक है, उनका वर्गीकरण करते हैं, उनका रख रखाव करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम किस पर करते हैं, एम एस वर्ड पर करते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा एम एस वर्ड पर आपको जितने भी पेपर वगैरह टाइप करने होते हैं तो एम एस वर्ड पर करते हैं, ठीक है। शादी का कार्ड वगैरह बनाना होता है तो एम एस वर्ड पर बनाते हैं, ठीक है। कई सारी चीज़ें हैं जो एम एस वर्ड पर हम करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद उसमें सेव भी करते हैं फाइल वगैरह। तो इनके आधार पर क्या हम करते हैं कि वर्तमान तथा भविष्य के जो हम डिसीजन लेते हैं वो इन्हीं के आधार पर करते हैं और इन्हीं के आधार पर हम प्लानिंग भी करते हैं, ठीक है। तो एम एस वर्ड के हम कार्य देख लेते हैं। एम एस वर्ड जिसकी फुल फॉर्म होती है, इसका पहला कार्य जो होता है वो होता है पत्र तैयार करना, ठीक है।
माइक्रोसॉफ्ट वर्ड।
लेटर वगैरह अगर हमें किसी को लिखना होता है, जैसे हमें लेटर लिखना है जिलाधिकारी को, तो हम इसी पे लेटर लिखते हैं, ठीक है। पत्र वगैरह जो भी है वो सब इसी पे लिखते हैं। दूसरा कि सूचना को वर्ड में तैयार करके प्रिंट निकाल के नोटिस बोर्ड में लगाने में भी हेल्प मिलती है। हम क्या करते हैं, अगर हमें कोई सूचना वगैरह है वो हमें लगानी है अपने ऑफिस के बाहर या अपने गेट के बाहर या घर के बाहर, तो हम क्या करते हैं एम एस वर्ड में ही वो तैयार करते हैं, उसका प्रिंट निकालते हैं और फिर नोटिस बोर्ड पर लगा देते हैं। तीसरा कि कर्मचारी या स्टूडेंट का रिकॉर्ड रखने में भी एम एस वर्ड की हम हेल्प लेते हैं, ठीक है। रिकॉर्ड वगैरह अगर हमें लिखना रखना होता है उनका तो।
नाम वगैरह या और कुछ उम्र वगैरह। फिर तीस फोर्थ है कि स्टूडेंट की प्रोग्रेस का एनालाइज करने में भी एम एस वर्ड की हेल्प लेते हैं, ठीक है, कि क्या प्रोग्रेस हो रही, पहले कैसे मार्क्स थे, अब कैसे मार्क्स हैं, ठीक है, तो प्रोग्रेस को एनालाइज करने में भी इसकी हेल्प लेते हैं। डॉक्यूमेंट्स को ओपन करने में, क्रिएट करने में, एडिट करने में, ठीक है, शेयर करने में, प्रिंट करने में, ठीक है, ये सारे कार्य भी हम किसमें करते हैं, एम एस वर्ड में करते हैं। तो मुख्यतः हम यही सारे कार्य इसमें करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना कि किसी भी डॉक्यूमेंट को ओपन करने, उसे तैयार करने, एडिट करने, शेयर करने, प्रिंट करने में भी किसकी हेल्प लेते हैं, एम एस वर्ड की लेते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस पावर पॉइंट में हम क्या करते हैं या आप एम एस पावर पॉइंट से आप क्या समझते हैं, ठीक है। 2016 में क्वेश्चन पूछा गया, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए जो एम एस पावर पॉइंट है वो एक प्रेजेंटेशन प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है, ठीक है। इसमें हम कोई भी प्रेजेंटेशन तैयार करते हैं, ठीक है, जैसे कि क्या कि हमें कोई मूवी तैयार करनी है या कोई वीडियो हमें तैयार करना है तो उसका पहले स्टार्टिंग कैसी होनी चाहिए, एंड कैसा होना चाहिए, तो ये सारा जो प्रेजेंटेशन होता है वो एम एस पावर पॉइंट में ही हम तैयार करते हैं, ठीक है। ये यह software M S Word, M S Excel की तरह माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ही एक पार्ट है, ठीक है। जो एम एस ऑफिस है ये सबसे बड़ा चीज़ है और इसी के ये सारे पार्ट हैं, ठीक है। M S Word, M S PowerPoint, M S Excel, ये सब उसके पार्ट हैं। तो यही कहा गया कि यह सॉफ्टवेयर जो है वो एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल की तरह एम एस ऑफिस का ही एक पार्ट है। इसे एम एस पावर पॉइंट या पी पी टी भी कहते हैं, ठीक है। इसे शॉर्ट में पी पी टी भी कहा जाता है, ठीक है, पावर पॉइंट को। और इसका उपयोग पर्सनल या प्रोफेशनल रूप से प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो इसका उपयोग हम किस तो इसका उपयोग हम लोग पर्सनल या प्रोफेशनल रूप से प्रेजेंटेशन बनाने के लिए करते हैं, ठीक है। अब इसके कार्य क्या है पावर पॉइंट के, वो देख लेते हैं। तो देखिए इसके कार्य लिख ही सकते हैं क्योंकि प्रेजेंटेशन हमें तैयार करना होता है, तो इसकी सहायता से प्रेजेंटेशन की बेहतर तैयारी की जा सकती है। मुख्य बिंदुओं को हम विजुअली शो कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है तो हम दिखा सकते हैं कि इधर से इधर जा रहा है, इधर से इधर जा रहा है पॉइंट, ठीक है, लहरता हुआ जा रहा है, उसमें नीचे लाइन बनी है, ठीक है, बोल्ड लेटर्स में लिख दिया है, तो मुख्य बिंदुओं को हम विजुअली शो कर सकते हैं। तीसरा कि प्रेजेंटेशन फाइल की सिक्योरिटी व पासवर्ड की सुविधा इसमें रहती है, ठीक है। आपको अगर कोई लगता है कि कोई इंपॉर्टेंट फाइल है उसमें पासवर्ड वगैरह लगा सकते हैं। फिर है कि एनिमेशन की सहायता से प्रेजेंटेशन को आप सुंदर व आकर्षक बना सकते हैं। फिर है कि इसमें आसानी से इमेज पर ग्राफ शो सी ग्राफ जो है वो शो किया जा सकता है, ठीक है। अगर आप चाहें तो कोई भी इमेज इसमें लगा सकते हैं, ठीक है, कोई ग्राफ पेपर है उसे भी शो कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं इसमें, ठीक है। तो एम एस पावर पॉइंट के कार आपने देख ली क्या क्या हम इसमें चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। एक मूवी बनाने में हम जो जो चीज़ें करते हैं, एक शॉर्ट वीडियो अगर आपको बनाना है, आप उसमें जो भी चीज़ें कर सकते हैं वो सारी चीज़ें एम एस पावर पॉइंट में हो सकती हैं। तो आप वो सारी चीज़ें आप इसमें लिख सकते हैं। अगर आपने कभी भी वीडियो बनाई है, चाहे वो इंस्टाग्राम पर बनाई हो, चाहे फेसबुक पे बनाई हो या यूट्यूब पे बनाई हो, तो कोई भी वीडियो अगर आप बना रहे हैं तो वो सारी चीज़ें आप किसमें कर सकते हैं, एम एस पावर पॉइंट से कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप इसमें लिख देना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल क्या है, ठीक है। तो एम एस एक्सेल भी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी जान लेते हैं, ये भी पार्ट है एम एस ऑफिस का। यह एक ऐसा लोकप्रिय स्प्रेडशीट सिस्टम है जो कॉलम और पंक्तियों में किसी भी डेटा को व्यवस्थित करता है और जिसमें विभिन्न फार्मूलों की मदद से डेटा डाला जाता है और सेट किया जा सकता है। देखिए एम एस एक्सेल है क्या?
सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, एक नंबर में क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, ऑप्शनल में क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे लोकप्रिय स्प्रेडशीट सिस्टम कौन सा है? M S Office, M S PowerPoint, M S Word, ऐसे करके तीन चार ऑप्शन होंगे, ठीक है। अगर स्प्रेडशीट लिखा है उस पर तो इसका मतलब है एम एस एक्सेल की बात की जा रही है, क्योंकि स्प्रेडशीट जो होता है वो एम एस एक्सेल को ही कहते हैं। और ये किसमें विभाजित होता है? तो ये कॉलम और रो में विभाजित होता है, यानी कि कॉलम में और पंक्तियों में ये विभाजित होता है और ये डेटा को सब उसी में व्यवस्थित करता है। इसमें हम कैसा काम करते हैं, जैसे हमें क्या करना है कि कोई स्टूडेंट है उसके नाम लिखने, ठीक है, फिर उसके मार्क्स लिखने कि हिंदी में इतने हैं, मैथ में इतने हैं, इंग्लिश में इतने, तो ये सब सारे काम किसमें करते हैं? एम एस एक्सेल में करते हैं, क्योंकि इसमें क्या हो कि कई सारी रो होती हैं, कई सारे कॉलम होते हैं, ठीक है। तो मैथ वैथ वाले जितने भी काम होते हैं, कोई भी डेटा बनाना होता है कंपनी का, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हम किसमें करते हैं? एम एस एक्सेल में करते हैं। इसके कार्य देख लेते हैं, तो इसका प्रयोग न्यूमेरिकल डाटा को बैलेंस करने, रिपोर्ट बनाने, फार्मूला बनाने आदि में किया जाता है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि जितना भी न्यूमेरिकल डाटा होता है मैथ से रिलेटेड, उसको बैलेंस करने में, रिपोर्ट बनाने में, फार्मूला बनाने में इसका किसका यूज़ करते हैं? एम एस एक्सेल का करते हैं। दूसरा कि एक्सेल की सहायता से हम डेटा को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने बहुत सब बड़ी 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 नंबर्स लिखे हैं, अब उनको ऐड करना है तो आप फार्मूले की मदद से इसमें ऐड कर सकते हैं सीधा सीधा, ठीक है, इंटू कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी मदद होती है एक्सेल से। फिर तीसरा कि सुंदर ग्राफ बना सकते हैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। कैलकुलेशन वगैरह आपको करनी है तो वो भी आप इसमें कर सकते हैं। और इसका जो फाइल एक्सटेंशन होता है वो क्या होता है, तो डॉट एक्स एल एक्स होता है, ठीक है। अभी एक्सटेंशन क्या होता है, कई सारे जो फाइल्स होती हैं, जैसे एम एस वर्ड का एक एक्सटेंशन होता है, तो एम एस वर्ड में कोई भी फाइल आप सेव करते हैं तो उसके बाद कुछ चीज़ लिख के आती है, डॉट जी ओ सी लिख के आ जाता है, डी ओ सी लिख के आ जाता है, तो आपको समझ में आ जाता है कि क्या ये एक्सटेंशन है, मतलब कि ये फाइल जो है वो किसमें सेव है, एम एस वर्ड में सेव है। ऐसी जो पावर पॉइंट होता है उसमें डॉट पी पी टी करके लिख जाता है, ठीक है, तो उसका एक एक्सटेंशन होता है, या dot x x L S लिख के आ जाता है, ठीक है। वैसे एम एस एक्सेल में अगर कोई फाइल सेव करते हैं तो उसमें फाइल के बाद क्या लिख के आएगा, डॉट एक्स एल एस लिख के आएगा, ठीक है, ये फाइल एक्सटेंशन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस क्या है।
कहलाता है।
देखिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस को माइक्रोसॉफ्ट सूट का एक अंग माना जाता है। बाजार में इसे पृथक रूप से बेचा जाता है। इसका प्रयोग डेटा के प्रस्तुतिकरण एवं संग्रहण में किया जाता है। इसके विभिन्न वर्जन बाजार में उपलब्ध हैं, ठीक है। वर्जन 2007, 10, 13 ये सारे इसके वर्जन हैं, ठीक है। तो M M S office, M S Access है क्या, तो ये क्या माइक्रोसॉफ्ट जो सूट है उसी का एक अंग माना जाता है, ठीक है। ये एम एस ऑफिस है उसी का एक अंग माना जाता है। इसी के और भी अंग हैं, कौन कौन से, M S Word, M S Excel, ठीक है। तो उसी का एक अंग है एम एस एक्सेस, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म होती है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। और बाज़ार में से आप अलग से भी बेचते हैं, कई सारे जो होते हैं कंपनी वो अलग से बेचती हैं पृथक रूप से। और इसका प्रयोग हम किसमें करते हैं, तो डेटा के प्रस्तुतिकरण और स्टोर करने में हम इसका यूज़ करते हैं। कोई भी डेटा अगर हमें स्टोर करना है, ठीक है, तो इसलिए हम इसका हेल्प लेते हैं, या प्रस्तुतिकरण करनी है, ठीक है, प्रस्तुत करना है किसी के सामने तो भी हम इसकी हेल्प लेते हैं। और इसके कई सारे वर्जन जो हैं वो बाज़ार में आ चुके हैं, और वर्जन के नाम याद कर लेना एक दो के, तो वर्जन 2007, 2010, 2013 जो है वो इसके वर्जन है। यह डी बी एम एस है। और डी बी एम एस क्या होता है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। ये क्या करता है, कोई भी डेटा होता है उसे मैनेज करता है, ठीक है, डेटाबेस को क्या करता है, मैनेज करता है।
इसका निर्माण जो है वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने किया है। इसका जो पहला वर्जन था वो उन्नीस सौ पचानवे में मैक ओएस के लिए जारी किया गया था। तो देखिए इसका जो निर्माण है वो किसने किया है, तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने इसका निर्माण किया है। इसका जो पहला वर्जन था वो उन्नीस सौ पचासी में मैक ओएस ने मैक ओएस के लिए जारी किया गया था। ठीक है, इसका जो पहला वर्जन था वो कब जारी किया गया था, तो उन्नीस सौ पचासी में किया था मैक ओएस के लिए। और इसका उपयोग क्या है, तो गणना के लिए किया जाता है। अगर कोई कैलकुलेशन वगैरह काफ़ी करनी होती है, कहीं गणना वणना करनी होती है, तो हम लोग किसका यूज़ करते हैं, तो एम एस एक्सेस का यूज़ करते हैं। तो इसके बारे में भी आप लिख सकते हैं। ये क्या है, एक डी बी एम एस है जिसका फुल फॉर्म होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ये डेटा को मैनेज करता है। इसका पहला वर्जन जो था वो उन्नीस सौ पचासी में आया था, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया था, मैक ओ एस के लिए जारी किया गया था। और इसका उपयोग हम गणना करने के लिए करते हैं। और इसे पृथक रूप से भी बाज़ार में बेचा जाता है। इसके कई सारे वर्जन उपलब्ध हैं, जैसे वर्जन 2007, 2010, 2013। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईमेल से आप क्या समझते हैं। 2016 में क्वेश्चन पूछा गया, देखिए सिंपल लगता है लेकिन आप इसके बारे में लिख नहीं पाएंगे, इसलिए लिखना जरूरी है। तो ईमेल से आप क्या समझते हैं, देखिए ईमेल की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस द्वारा किसी नेटवर्क के जरिए संदेश को भेजने प्राप्त करने का एक साधन होता है ईमेल। ठीक है, ईमेल क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के माध्यम से किसी नेटवर्क के जरिए संदेश को भेजने और प्राप्त करने की जो प्रक्रिया होती है इसी को हम ईमेल कहते हैं। ईमेल का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। कार्यालयों, अदालतों, स्कूल, कॉलेजों आदि जगहों पर ईमेल के द्वारा सूचना भेजने और प्राप्त करने का आधिकारिक तरीका अब बना लिया गया है। रेडिफ मेल, जीमेल, याहू आदि अनेक माध्यम से इसके द्वारा ईमेल पता बना बना के सरलता से बड़ा पत्र व्यवहार किया जा सकता है। मतलब कहने का मतलब है आपके पास एक ईमेल एड्रेस होना चाहिए। अगर आप ईमेल एड्रेस बना लेते हैं उसके बाद सरलता से आप पत्र व्यवहार कर सकते हैं, मतलब संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान भेज सकते हैं। इसके माध्यम से बड़ी-बड़ी फाइलों, चित्रों एवं अन्य सूचनाओं को भेजा जा सकता है। ठीक है, तो इसके माध्यम से क्या कर सकते हैं, फोटोज़ वगैरह भी भेज लेते हैं, हम फाइलों को भी भेज लेते हैं और अन्य सूचनाओं को भी भेज लेते हैं। तो ईमेल के बारे में आपको इतना ही याद रखना है। अब हम बात करेंगे टेलीकॉन्फ्रेंसिंग की। टेलीकॉन्फ्रेंसिंग क्या होती है? देखिए टेलीकॉन्फ्रेंसिंग का आशय होता है तीन अथवा तीन से अधिक व्यक्तियों द्वारा किसी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के द्वारा किए जाने वाले परस्पर संवाद को हम लोग क्या कहते हैं, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग करते हैं। ये चीज़ याद रखना, यहाँ पे दो लोगों की बात नहीं हो रही या एक लोग किसी से बात नहीं कर रहा है, यहाँ कम से कम तीन लोग होने चाहिए या तीन से ज़्यादा होने चाहिए। अगर वो किसी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग कहेंगे। टेली का अर्थ होता है किसी दूर स्थान से, जबकि कॉन्फ्रेंसिंग का अर्थ होता है दूर संवाद। ठीक है, टेली का अर्थ मतलब कोई दूर स्थान और कॉन्फ्रेंसिंग का अर्थ होता है दूर संवाद, मतलब दूर से हम किसी से बात कर रहे हैं। तो दूर से बातचीत जो होती है वो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग कहलाती है। इसमें दो से अधिक प्रतिभागी होते हैं जिनका किसी एक जिनका किसी एक स्थान पर होना आवश्यक नहीं है। वे विश्व के किसी कोने पर हो सकते हैं। हो सकता है कोई इंडिया में बैठा है, कोई अमेरिका में बैठा है और कोई जापान में बैठा है। ठीक है, तो आपस में बातचीत कर रहे हैं तो इसका मतलब वो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं। वे विश्व के किसी कोने पर हो सकते हैं लेकिन नेटवर्क के जरिए वो जुड़े होंगे, चाहे नेटवर्क टेलीफोन लाइन का हो या इंटरनेट का। ठीक है, या तो टेलीफोन लाइन से वो जुड़े होंगे एक दूसरे से, अगर फ़ोन के माध्यम से भी बात कर रहे हैं तो वो भी टेलीकॉन्फ्रेंसिंग कहलाएगा, या इंटरनेट के माध्यम से एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, वीडियो कॉल कर रहे हैं तो वो भी टेलीकॉन्फ्रेंसिंग कहलाएगा। ठीक है, अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या होता है वो भी देख लेते हैं। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है, ये आधुनिक संचार की तकनीकी है जिसके माध्यम से दो या दो से अधिक संस्थानों से जुड़े संस्थानों से एक साथ ऑडियो वीडियो के माध्यम से कई व्यक्ति जुड़ सकते हैं, इसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कहते हैं। देखिए टेली कॉन्फ्रेंसिंग में हम वीडियो कॉल नहीं करते, ठीक है, वैसे बातचीत करते हैं टेलीफोन के माध्यम से या इंटरनेट के माध्यम से। लेकिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में क्या होता है, ये आधुनिक तकनीक है, इसमें क्या कि हम लोग देखते हैं कि वीडियो कॉल वगैरह कर लेते हैं, ठीक है, जिसमें दो से अधिक लोग जुड़े होते हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कहेंगे, जिसमें हम लोग आमने सामने मतलब एक दूसरे को देखते हुए ऑडियो वीडियो दोनों माध्यम से क्या करते हैं, बातचीत करते हैं, अपने विचार विमर्श करते हैं, तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कहलाती है। ठीक है, क्लियर हो गया होगा टेली कॉन्फ्रेंसिंग क्या है और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटोकॉल क्या होता है। देखिए प्रोटोकॉल शब्द आपने कई बार सुना होगा, ठीक है, तो हम जान लेते हैं कि प्रोटोकॉल कहते किसे हैं। तो प्रोटोकॉल कंप्यूटर साइंस व इंटरनेट की दुनिया में इस शब्द का बहुत योगदान है। प्रोटोकॉल उन रूल्स यानी कि नियम को कहते हैं जिनके जरिए दो कंप्यूटर आपस में डेटा या जानकारी को इंटरनेट पर एक दूसरे के साथ आदान प्रदान करते हैं। ठीक है, तो एक तरीके से हम प्रोटोकॉल को अगर सिंपल शब्दों में समझें तो प्रोटोकॉल को हम नियम कह सकते हैं। ऐसे नियम जिनके आधार पर हम जो दो कंप्यूटर होते हैं वो आपस में डेटा शेयर करते हैं, ठीक है, एक दूसरे के साथ जानकारी शेयर करते हैं, तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, प्रोटोकॉल कहते हैं। Protocol are the set of rules which governs the internet. ठीक है, तो यही चीज़ है कि प्रोटोकॉल क्या होते हैं, रूल्स होते हैं, ठीक है, जिनकी हमें ज़रूरत पड़ती है जब हम इंटरनेट का यूज़ करते हैं, ठीक है, या डेटा का ट्रांसफ़र करते हैं। जैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को लिखते हैं तब हम कुछ रूल्स को फॉलो करते हैं, या इंग्लिश में बातचीत करने के लिए ग्रामर के रूल्स का ध्यान रखना पड़ता है। वैसे ही प्रोटोकॉल जो है वो नियमों का एक समूह है जिसका सफल एवं विश्वसनीय डेटा संचार के लिए पालन करने की आवश्यकता होती है। अगर आप सही से डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको प्रोटोकॉल फॉलो करना ज़रूरी होता है इंटरनेट में। ठीक है, तो इंटरनेट में प्रोटोकॉल क्या है, एक तरीके से सिंपली अगर हम देखें तो नियम होते हैं जिनके आधार पर दो कंप्यूटर आपस में डेटा या जानकारी को आपस में शेयर करते हैं। ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मॉडेम क्या है। मॉडेम एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है जिसका कार्य कंप्यूटर को केबल या टेलीफोन के माध्यम से डेटा भेजने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो मॉडेम का यूज़ हम क्यों करते हैं, तो इंटरनेट चलाने के लिए हमें मॉडेम की ज़रूरत पड़ती है। और मॉडेम एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है, आपने देखा होगा पहले के टाइम पे मॉडेम लगे होते थे। ठीक है, तो मॉडेम एक क्या है, एक हार्डवेयर डिवाइस है जिसका कार्य क्या होता है, तो कंप्यूटर को केबल या टेलीफोन के माध्यम से डेटा भेजने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। तो आपको पता कि केबल वगैरह लगी होती थी मॉडेम में, ठीक है, या टेलीफोन से जुड़ा होता था। अभी आप नहीं ऐसा होता टेलीफोन से, लेकिन पहले के टाइम पे टेलीफोन से माध्यम से हम डेटा भेजते थे। ठीक है, तो यही होता है कि मॉडेम क्या एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है जिसका कार्य क्या होता है, तो कंप्यूटर को केबल या टेलीफोन के माध्यम से डेटा भेजने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ये नेटवर्किंग डिवाइस है जिसका प्रयोग एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो मॉडेम क्या करता है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदल देता है और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदल देता है। ठीक है, और ये क्या है, एक नेटवर्किंग डिवाइस है जिसका यूज़ हम करते हैं डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए। ठीक है, अब देखिए कुछ फुल फॉर्म है जो आपको याद होनी चाहिए, जैसे यूएसबी की फुल फॉर्म, इसकी फुल फॉर्म होती है यूनिवर्सल सीरियल बस, ठीक है। यूएसबी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो यूनिवर्सल सीरियल बस होती है यूएसबी की फुल फॉर्म। एलसीडी बहुत आजकल चलता है, तो एलसीडी की फुल फॉर्म होती है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ठीक है। एलसीडी की फुल फॉर्म क्या है? तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले एलसीडी की फुल फॉर्म है। मैन की फुल फॉर्म अभी हमने पढ़ी थी मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। नेक्स्ट है कि इंटरनेट का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो विंटन के सर्व को इंटरनेट का जन्मदाता कहा जाता है। ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए याद रखना कि विंटन के सर्व को इंटरनेट का जन्मदाता कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ चुका है वो है मेरिट नेशन डॉट कॉम क्या है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि मेरिट नेशन डॉट कॉम क्या है। तो देखिए ऐसी मेरिट नेशन की जगह और भी कुछ लिखे आ सकता है, जैसे नौकरी डॉट कॉम या साइन डॉट कॉम, ऐसे करके भी वेबसाइट के नाम लिखे आ सकते हैं। तो देखिए ये सारी क्या है वो देख लेते हैं। तो यह ऑनलाइन परीक्षा की सुविधा प्रदान कराने वाली विद्यालय स्तर की सर्वाधिक उपयोगी तथा प्रचलित वेबसाइट है। इस पर कक्षा बारह तक के विभिन्न विषयों की परीक्षा ऑनलाइन पूर्ण कराई जाती है। इस वेबसाइट से विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कराई जाती है। छात्रों की शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरी करने के लिए इसे विकसित किया गया है। देखिए जो मेरिट नेशन डॉट कॉम है ये ऑनलाइन परीक्षा की सुविधा प्रदान कराती है, एक वेबसाइट है, ठीक है, प्राइवेट है, सुविधा प्रदान कराती है, ठीक है। विद्यालय स्तर पर बहुत ज़्यादा उपयोगी हो जाती है, क्योंकि क्या है कि ये जितने भी बच्चे हैं जैसे क्लास ट्वेल्थ के, क्लास टेंथ के, तो उनकी जो परीक्षाएँ हैं एक तरीके से डेमो परीक्षाएँ जो होती हैं, ठीक है, उन्हें ये प्रोवाइड कराती है। तो आप यहाँ पर परीक्षाएँ दे सकते हैं, इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छी से अच्छी हो सकती है। और जो नोट्स वगैरह होते हैं वो भी इसमें प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये किस लिए बनाई गई? ताकि छात्रों की जो शैक्षिक आवश्यकताएँ हैं उन्हें पूरी किया जा सके और उनका विकास किया जा सके, ठीक है। तो यही है merit nation dot com. Merit Nations is India first online learning platform for school students over 2.5 crore students across C B S E, I C S E and leading state boards, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें, ये आपको नहीं लिखना, ऊपर वाला लिख देना। और देखो क्या है कि ऐसी जैसे मेरिट नेशन डॉट कॉम का आया है, वैसे नौकरी डॉट कॉम का भी आ सकता है, आपसे पूछा जा सकता है। तो वो जॉब से रिलेटेड जितनी भी होती है, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज होती हैं वो बताती है कि कहाँ पर वैकेंसी खाली है, आप कहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है, किस किसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, किस नौकरी के लिए, ये सारी चीज़ें उसमें बताई जाती हैं। जैसे नौकरी डॉट कॉम है, साइन डॉट कॉम है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इनके बारे में भी आप बना बना कर लिख सकते हैं, क्योंकि इसमें क्वेश्चन जो होते हैं दो तीन बिल्कुल अलग आते हैं जो आपने सुने भी नहीं होंगे, ठीक है, किसी भी वेबसाइट के बारे में पूछ सकता है आपसे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वप्रथम रेडियो स्टेशन का उद्घाटन कब हुआ? ये क्वेश्चन भी आ चुका है, ठीक है। तो सबसे पहले रेडियो स्टेशन का जो उद्घाटन था भारत में वो 1927 में हुआ था, ठीक है। तो भारत में सर्वप्रथम रेडियो स्टेशन का उद्घाटन कब हुआ? तो 1927 में सर्वप्रथम रेडियो स्टेशन का उद्घाटन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्लाइड कितने प्रकार की होती हैं, ये भी क्वेश्चन आ चुका है। तो जितने भी क्वेश्चन आए थे मैंने वही इंक्लूड किए हैं। तो देखिए स्लाइडें कितने प्रकार की होती हैं पावर पॉइंट में, पावर पॉइंट में ही स्लाइड का यूज़ होता है। तो चार प्रकार की स्लाइड जो होती हैं, ठीक है, पावर पॉइंट में चार प्रकार की स्लाइड होती हैं। पहली होती है टेक्स्ट लेआउट कहलाती है, जिसमें सिर्फ टेक्स्ट लिख सकते हैं आप, शब्द लिखे होते हैं। दूसरी होती है कंटेंट लेआउट, जिसमें आप वीडियो और फोटोज़ को जोड़ सकते हैं। तीसरी होती है कंटेंट एंड टेक्स्ट लेआउट, जिसमें दोनों का मिला जुला रूप होता है, टेक्स्ट भी लिख सकते हैं आप और वीडियो और फोटोज़ भी जोड़ सकते हैं। और फिर फोर्थ होता है अदर लेआउट, ठीक है, तो अदर काम के लिए होता है लेआउट ये। तो टोटल चार स्लाइड्स होती हैं, ठीक है। स्लाइड कितनी होती है पावर पॉइंट में, तो चार होती हैं। Text layout, content layout, content and text layout and other layout, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्लाइंट से आप क्या समझते हैं। देखिए क्लाइंट होता क्या है कि क्लाइंट किसी भी कंप्यूटर को या किसी भी कंप्यूटर प्रोग्राम को हम कहते हैं। किसे कहते हैं? या तो किसी भी कंप्यूटर को हम कह सकते हैं क्लाइंट, या किसी भी कंप्यूटर प्रोग्राम को हम कह सकते हैं, जो क्या करता है कि किसी भी और कंप्यूटर सर्वर द्वारा जो प्रदत्त सेवा है, जो सेवाएँ दी जाती हैं, उनका यूज़ करता है। जैसे कि हमारा एक कंप्यूटर है, अगर हम क्या कर रहे हैं कि किसी और कंप्यूटर द्वारा जो सेवाएँ दी जा रही हैं हम उसका यूज़ कर रहे हैं, तो हम क्या कहलाएँगे, क्लाइंट कहलाएँगे। या मान लिया कोई कंप्यूटर प्रोग्राम है, हम क्या कर रहे हैं कि सर्वर के द्वारा किसी और सेवाओं का यूज़ हम कर रहे हैं, तो हम क्या कहलाएँगे, क्लाइंट कहलाएँगे। तो यही बोला गया कि कंप्यूटर क्या है, सॉरी क्लाइंट क्या है कि किसी कंप्यूटर या कंप्यूटर प्रोग्राम को हम क्लाइंट कहते हैं, जो किसी और कंप्यूटर सर्वर द्वारा, ठीक है, सर्वर याद रखना कि किसी और कंप्यूटर सर्वर द्वारा प्रदत्त सेवाओं को, प्रदान की जाने वाली सेवाओं उपभोग करता है, यानी कि यूज़ करता है, ठीक है। तो क्लाइंट क्या है कि क्लाइंट किसी सार्वजनिक नेटवर्क के संसाधनों का उपयोग करता है, ठीक है। तो क्लाइंट हम किसे कह सकते हैं, कंप्यूटर को कह सकते हैं, ठीक है, या किसी कंप्यूटर प्रोग्राम को कह सकते हैं, जो क्या करता है कि किसी सार्वजनिक नेटवर्क के संसाधनों का उपभोग करता है, ठीक है। तो यही है क्लाइंट के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेब ब्राउज़र किसे कहते हैं। देखिए वेब ब्राउज़र को हम खाली ब्राउज़र भी कह सकते हैं, ठीक है। और ये होता क्या है, तो एक ऐसा एप्लीकेशन होता है जिसका इस्तेमाल हम क्या करते हैं, वेबसाइट्स को देखने में, चलचित्रों को देखने में, संगीत सुनने के लिए, मतलब म्यूज़िक वगैरह जो हम देखते हैं, या किसी अन्य जानकारी के लिए हम करते हैं, ठीक है। अब वेब ब्राउज़र के एग्जाम्पल क्या हैं, तो इंटरनेट एक्सप्लोरर आपने देखा होगा, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, ये सारे क्या हैं, वेब ब्राउज़र के एग्जाम्पल हैं। एग्जाम्पल सभी के याद रखना क्योंकि ये क्वेश्चन एक नंबर में बनते हैं, ठीक है, कि वेब ब्राउज़र का एग्जाम्पल बताइए या इनमें से चारों में से कौन सा वेब ब्राउज़र है, ऐसे करके ऑप्शनल में आ सकता है। तो देखो वेब ब्राउज़र होता क्या है, जो गूगल क्रोम है, आपके मोबाइल में देखा होगा आपने गूगल क्रोम, ठीक है। गूगल पर कोई भी जानकारी आपको लेनी होती है आप उसी पर जाते हैं, ठीक है। कोई भी चीज़ सर्च करनी होती है आप उसी पर जाते हैं, कोई भी वेबसाइट खोलते हैं तो भी उसी पर जाते हैं, ठीक है। तो वेब ब्राउज़र का काम क्या होता है, ये एक ऐसा एप्लीकेशन होता है जिसका इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं, तो नई नई वेबसाइट्स, कोई भी वेबसाइट्स को खोलने के लिए, कोई भी चलचित्र यानी कि मूवीज़ वगैरह या सॉन्ग वगैरह जो भी होते हैं उनकी जानकारी हमें चाहिए होती है, या किसी अन्य जानकारी के लिए मान लीजिए कोई शब्द है हमें नहीं आ रहा उसके बारे में, तो हम उसे टाइप करते हैं, इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो सभी जानकारियों के लिए हम क्या करते हैं, वेब ब्राउज़र का यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल क्या हैं, तो इंटरनेट एक्सप्लोरर, फायरफॉक्स और गूगल क्रोम जो है वो वेब ब्राउज़र के ही एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्च इंजन क्या है। सर्च इंजन भी आपने काफ़ी सुना होगा, ठीक है। गूगल जैसे कि एक सर्च इंजन है, बिंग है, एम एस एन है, ठीक है, याहू है, ये सारे क्या थे? सर्च इंजन थे। जब भी हमें कोई चीज़ सर्च करनी होती थी हम यहीं पर जाते थे, ठीक है, और उसमें डालते थे। जैसे कि हमें डालना है डीएलएड के बारे में जानकारी चाहिए तो हम डीएलएड टाइप कर देते हैं, एंटर मारते हैं, तो डीएलएड से संबंधित जितनी भी जानकारी होती थी हमें मिल जाती थी। तो सर्च इंजन का मतलब होता है एक ऐसा प्रोग्राम जो इंटरनेट के असीमित डेटाबेस से यूज़र के सवाल को खोजता है, ठीक है। इंटरनेट पे तो काफ़ी चीज़ें पड़ी हैं, असीमित चीज़ें पड़ी हैं, ठीक है, उसके डेटाबेस में बहुत कुछ है। तो आपने जो सवाल किया है उससे संबंधित जितनी भी जानकारी होती है वो खोज कर देता है सर्च, सर्च इंजन आपको, ठीक है, तथा उस सवाल से संबंधित जो भी जानकारी मिलती है उसे सर्च रिजल्ट पेज पर दिखाता है, ठीक है। जो भी पेज उस पर आपको दिख रहा है वो सर्च रिजल्ट, वो क्या कहलाता है? तो सर्च रिजल्ट पेज कहलाता है, ठीक है, जहाँ पर आपकी सारी जानकारी मिलती है जो आप चीज़ सर्च कर रहे हैं, ठीक है। सर्च इंजन के एग्जाम्पल क्या हैं? तो गूगल, बिंग, एमएसएन, याहू जो है सर्च इंजन के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो सर्च इंजन क्या है? तो सर्च इंजन एक ऐसा प्रोग्राम है जो इंटरनेट के असीमित डेटाबेस से यूज़र के सवाल को खोजता है और उस सवाल से संबंधित जो भी जानकारी मिलती है उसे सर्च रिजल्ट पेज पर दिखाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जॉब पोर्टल क्या है। देखिए जॉब पोर्टल जो है ये क्वेश्चन आ चुका है तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जॉब पोर्टल क्या है। तो देखिए जॉब पोर्टल जो होता है वो रोजगार संबंधी सूचनाओं का एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा रोजगार संबंधी सूचनाओं की प्राप्ति होती है, ठीक है। ये है क्या? तो एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा जो रोजगार है उससे संबंधित जितनी भी सूचनाएँ होती हैं, जानकारी होती है, उनकी हमें प्राप्ति होती है जॉब पोर्टल से। इसके लिए विभिन्न प्रकार की वेबसाइट मौजूद होती हैं जो नौकरी तथा रोजगार की सूचनाएँ देती हैं। तो देखिए जॉब पोर्टल यही है कि रोजगार से संबंधित जितनी भी जानकारी होती है, सूचनाएँ होती हैं, वो आपको प्राप्त होती हैं। ऐसी जॉब पोर्टल से संबंधित कई सारी जो वेबसाइट्स हैं वो भी चल रही हैं, जैसे कि नौकरी डॉट कॉम है, साइन डॉट कॉम है, टाइम्स जॉब डॉट कॉम है, ठीक है। ये सारी क्या है? जॉब पोर्टल हैं। और यहाँ पर किससे संबंधित जानकारी हमें मिलती है? तो रोजगार से संबंधित जितनी भी जानकारी होती है वो हमें यहाँ पे मिलती है कि कहाँ पर वैकेंसी खाली है, कहाँ पर हम अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप टीचर हैं तो टीचिंग लाइन में कहाँ कहाँ वैकेंसी खाली है तो वो चीज़ आपको पोस्ट वही दिखाएगा, ठीक है। तो ये होता है जॉब पोर्टल। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेब पेज क्या है। वेब पेज के बारे में भी पूछा जाता है कि वेब पेज से आप क्या समझते हैं। तो देखिए वेब पेज जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, वेब प्लस पेज। यहाँ पर वेब जो होता है वो इंटरनेट की आवश्यकता को दर्शाता है कि वेब के लिए आपको किसकी जरूरत पड़ेगी, इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी। तथा पेज का मतलब होता है पृष्ठ या पन्ना, ठीक है। एक वेब पेज जो होता है वो एच टी एम एल में लिखा गया एक दस्तावेज है, ठीक है। एच टी एम एल की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो एच टी एम एल में लिखा हुआ एक दस्तावेज होता है जिसे इंटरनेट या अन्य नेटवर्क की मदद से इंटरनेट ब्राउज़र का उपयोग करके एक्सेस किया जाता है, ठीक है। एक, एक वेब पेज को आप कैसे खोल सकते हैं? तो इंटरनेट ब्राउज़र के उपयोग, उपयोग करके ही आप इसे खोल सकते हैं, ठीक है। आप इसका यूज़ करेंगे इंटरनेट ब्राउज़र का, तो आप जो भी चीज़ सर्च करते हैं तो जो पेज पर दिखाता है वही पेज क्या कहलाता है, वेब पेज कहलाता है, ठीक है। कोई भी वेबसाइट आप अगर सर्च कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें जो भी पेज आपको शो हो रहा है स्क्रीन पर वही क्या कहलाता है, वेब पेज कहलाता है। और ये दो शब्दों से मिलकर बना है, वेब प्लस पेज। वेब का अर्थ होता है इंटरनेट की आवश्यकता को दिखाता है वेब, और पेज का अर्थ होता है पृष्ठ या पन्ना, ठीक है। और ये किसमें लिखा होता है? तो एच टी एम एल में लिखा हुआ एक दस्तावेज होता है, एक डॉक्यूमेंट होता है, जिसे इंटरनेट या किसी अन्य नेटवर्क की मदद से हम क्या करते हैं, इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करके इसे एक्सेस करते हैं। तो इतना वेब पेज के बारे में लिखना ज़्यादा कठिन नहीं है, सिंपल सा ही है, आप आराम से लिख सकते हैं। अब ऐसी चीज़ें अगर आपको नहीं भी आती, बस एक बार आप समझ लीजिए, ठीक है, आप बना बना कर लिख सकते हैं।
देखिए, इस क्लास को देखने के बाद आराम से आपके 20 नंबर आ जाएँगे। अब 5 नंबर लाने के लिए क्या है कि देखिए 2 से 3 क्वेश्चन जो होते हैं वो अलग से ही बनते हैं, ठीक है, बाहर से ही बनाता है, ठीक है। वो आपकी खाली जनरल नॉलेज चेक करता है कि आपको इसके बारे में कितनी जानकारी है। जैसे सिंपल सा पूछ लिया कि फेसबुक पेज से आप क्या समझते हैं, या गूगल से आप क्या समझते हैं, या कह सकता है कि इंस्टाग्राम पर क्या होता है, इंस्टाग्राम से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके क्वेश्चन सिंपल से होंगे जो आप जानते होंगे उसके बारे में, बस आपको अपनी भाषा में उसके बारे में लिखना होगा, ठीक है, कि ईमेल कैसे भेजते हैं, तो ये क्वेश्चन बन सकता है। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको आने चाहिए, ठीक है। तो इनके अगर आप कर लेंगे अच्छे से तो आपके आराम से 24 से 25 नंबर आ जाएँगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सब्जेक्ट के साथ। अच्छे से तैयारी करते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.